Hello everyone, welcome to StudyTube. इस वीडियो में हम लोग NCERT का चैप्टर 15 देखने वाले हैं। चैप्टर का नाम है विद्युत यानी कि Electricity, और इस चैप्टर में हम लोग टोटल 100 MCQ देखने वाले हैं। यह चैप्टर है क्लास टेंथ का और फिजिक्स का। इससे पहले मैं फिजिक्स और CHEMISTRY दोनों मिला करके 14 चैप्टर्स ऑलरेडी अपलोड कर दिया हुआ है। अगर आप उसे देखना चाहते हैं तो आप हमारे चैनल के प्लेलिस्ट को चेक कर सकते हैं। NCERT नाम से एक ही प्लेलिस्ट मिलेगा, सारे ही वीडियो आपको, सारे ही चैप्टर्स आपको वहीं पे मिल जाएगा। इसके बाद मैं फिजिक्स का एक और चैप्टर अपलोड करूंगा जो हमारा लास्ट चैप्टर होगा फिजिक्स का, विद्युत धारा का चुंबकीय प्रभाव, और उसके बाद हमारा फिजिक्स वाला सेक्शन भी खत्म हो जाएगा SCIENCE का। तो चलिए हम लोग स्टार्ट करते हैं आज के पहले सवाल से। किसी विद्युत धारा के सतत और बंद परिपथ को क्या कहते हैं, यानी कि कंटिन्यूअस और क्लोज पाथ को क्या कहते हैं जिससे विद्युत धारा बहती है, इलेक्ट्रिक करंट फ्लो होती है। इसे हम लोग बोलते हैं विद्युत परिपथ, इलेक्ट्रिक सर्किट। विद्युत आवेश के प्रवाह के दर को क्या कहते हैं? विद्युत आवेश के प्रवाह के दर को हम लोग विद्युत धारा कहते हैं। विद्युत आवेश को हम लोग Q से डिनोट करते हैं। तो जो इलेक्ट्रिक करंट होता है हमारा वो ये होता है Q बटे में T, यानी कि आवेश के प्रवाह के दर को हम लोगों ने क्या कहा, करंट कहा। निम्नलिखित भौतिक राशि और उसके एसआई मात्रक में कौन गलत मिलान है? विद्युत आवेश का एसआई मात्रक कूलम होता है, याद रखिएगा ये सब क्या है, एसआई मात्रक है। विद्युत आवेश यानी कि इलेक्ट्रिक चार्ज का एसआई मात्रक कूलम होता है, ये सही है। इलेक्ट्रिक करंट यानी कि विद्युत धारा, इसका एसआई मात्रक एम्पियर होता है। कूलम को हम लोग कैपिटल सी से डिनोट करते हैं, एम्पियर को हम लोग कैपिटल ए से डिनोट करते हैं। और विभवांतर यानी कि पोटेंशियल डिफरेंस, तो इसका वोल्ट होता है, इसे हम लोग कैपिटल वी से डिनोट करते हैं। और प्रतिरोध का ओम होता है और इसे हम लोग, ये सिंबल है, इससे डिनोट करते हैं। यानी इसमें से कोई भी नहीं है जो कि गलत है। तो यहाँ मिस्टेक हुआ है क्वेश्चंस को सेट करने में, ये चारों ही सही मिलान है, यानी कि सब के सब करेक्ट है। एक मैं ऑप्शन डी ई डाल देता हूँ, none of these, none of these, यानी कि ये ई इसका राइट आंसर होगा। इसमें से कोई भी नहीं है जो गलत मिलान है, सब के सब सही है। धातुओं के तार में आवेशों के प्रवाह की रचना डैश करते हैं। कोई जो धातु होता है उसमें करंट फ्लो होता है, आपने पढ़ा होगा धातु विद्युत के सुचालक होते हैं। तो ये सुचालक इसलिए है क्योंकि इससे होकर के करंट फ्लो हो रहा है और ये करंट फ्लो करवाता है इलेक्ट्रॉन। तो याद रखिएगा जो मेटल्स होते हैं, मेटल वायर होते हैं, उसमें करंट फ्लो होता है और ये फ्लो करवाता है इलेक्ट्रॉन्स। कौन से इलेक्ट्रॉन? मुक्त इलेक्ट्रॉन्स, फ्री इलेक्ट्रॉन्स। तो धातुओं के तार में आवेशों के प्रवाह की रचना इलेक्ट्रॉन करते हैं। विद्युत धारा की दिशा, डायरेक्शन ऑफ करंट, अगर ये इलेक्ट्रॉन के फ्लो का डायरेक्शन है तो करंट इसके उल्टा डायरेक्शन में फ्लो होगा।
तो इलेक्ट्रॉन के प्रवाह की दिशा में नहीं होता है, न्यूट्रॉन के प्रवाह की दिशा में, न्यूट्रॉन का तो हम लोग बात ही नहीं करेंगे, इलेक्ट्रॉन का ही बात करेंगे। इलेक्ट्रॉन के प्रवाह के विपरीत दिशा में होता है, सी इसका राइट आंसर होगा। तो विद्युत धारा की दिशा इलेक्ट्रॉन के प्रवाह के विपरीत दिशा में होता है, ये आपको ध्यान में रखना है। यदि आई विद्युत धारा है, क्यू आवेश है और टी समय है, तो निम्न में से कौन सत्य है? तो ये मैं आपको बता चुका हूं कि आई बराबर होता है क्यू बटे में टी, यानी यहाँ से आप लिख सकते हो Q is equal to I into में टी, या तो ये, या तो ये, या फिर T is equal to Q बटे में आई। यहाँ पे आपको दिखेगा Q is equal to I T, तो बी इसका राइट आंसर होगा। एक कुलम आवेश में लगभग कितने इलेक्ट्रॉन होते हैं? ये होता है लगभग में six point two five into ten to the power eighteen electrons, तो ये लगभग में इतना बोल सकते हो। कितने कुलम आवेश में? एक कुलम। एक इलेक्ट्रॉन पे चार्ज कितना होता है? एक इलेक्ट्रॉन पे चार्ज होता है one point six into ten to the power minus nineteen coulomb. तो एक कुलम में कितने इलेक्ट्रॉन्स आ जाएंगे? One by one point six into ten to the power minus nineteen coulomb, minus nineteen. इसी को जब आप सॉल्व करोगे तो ये लगभग में आएगा six into ten to the power eighteen या फिर six point two five into ten to the power eighteen. ये हमारा आ गया इलेक्ट्रॉन्स की संख्या। यदि ए से एम्पियर को निरूपित किया जाता है तो एक एम्पियर क्या होता है? एम्पियर क्या है? ये विद्युत धारा का एसआई मात्रक है और विद्युत धारा बराबर होता है I is equal to Q बटे में टी। अगर ये हमारा एक एम्पियर है तो ये हमारा एक कुलम बटे में एक सेकेंड होगा, तभी तो आएगा एक एम्पियर। तो एक कुलम बटे में एक सेकेंड, एक कुलम बटे में एक सेकेंड, ये इसका राइट आंसर होगा। किसी परिपथ में विद्युत धारा को मापने वाले यंत्र को क्या कहते हैं? तो किसी भी परिपथ में विद्युत धारा कितना फ्लो हो रहा है इसे मापने के लिए एक यंत्र लगाया जाता है एमीटर। ठीक है, एमीटर। इसका सिंबल भी आप ध्यान में रखो, एग्जाम में पूछा जा सकता है। इसका सिंबल ये होता है, यानी कि इलेक्ट्रिक सर्किट में अगर इस तरह का कोई सिंबल दिख रहा है आपको तो आप समझ जाना कि ये एमीटर लगा हुआ है जो कि इलेक्ट्रिक करंट को मेजर करेगा। विद्युत धारा सेल के डैश प्रवाहित होती है। यहाँ आप देखो ये एक पिक्चर दिखाया गया है, ये एक सर्किट दिखाया गया है। इसमें करंट देखो, करंट का जो फ्लो का डायरेक्शन है वो क्या है। ये देखो, ये एक दो सेल्स को बना बनाया गया है, ये दो सेल का ग्रुप है। ये जो सिंबल होता है हमारा, ये सेल का सिंबल होता है। ये बड़ा वाला बड़ा वाला जो प्लेट है इस पर हम बोलते हैं पॉजिटिव टर्मिनल और छोटे वाले को हम लोग बोलते हैं नेगेटिव टर्मिनल। बड़े वाले को हम बोलते हैं कि ये हायर पोटेंशियल पर है और ये बोलते हैं लोअर पोटेंशियल पर, यानी कि उच्च विभव पर है और ये निम्न विभव पर है। और बहुत सारे सेल जब आपस में कंबाइन करते हैं तब हम बोलते हैं बैटरी। तो बैटरी जो होता है ये ग्रुप ऑफ सेल्स होते हैं और ये हमारा एक सेल हो गया और इसमें हमारा एक सेल, दो सेल, तीन सेल, तीन सेल है। तो ग्रुप ऑफ सेल्स को हम लोग बैटरी भी बोल सकते हैं। यहाँ आप करंट का डायरेक्शन देखो, ये हमारा डायरेक्शन है, यानी कि ये पॉजिटिव टर्मिनल से निकला और फिर ऐसे घूम करके आया नेगेटिव टर्मिनल पे। तो देखो विद्युत धारा सेल के धन टर्मिनल से ऋण टर्मिनल तक प्रवाहित होती है, तो ये हमारा क्या है, सही है। धन टर्मिनल से निकल करके, पॉजिटिव टर्मिनल से निकल करके नेगेटिव टर्मिनल तक प्रवाहित होती है। अगला है ऋण टर्मिनल से धन टर्मिनल तक, तो ये नहीं होगा। उच्च विभव से निम्न विभव तक, तो जो धन टर्मिनल होता है उसे हम बोलते हैं हायर पोटेंशियल पे है, और जो ऋण टर्मिनल होता है, नेगेटिव टर्मिनल होता है, उसे हम बोलते हैं कि लोअर पोटेंशियल पर है, यानी कि निम्न विभव पर है। तो ए और सी इसका राइट आंसर होगा। दो सिरों के बीच विद्युत धारा के प्रवाह के लिए आवश्यक है, तो इसके लिए आवश्यक है जो हमारा विभवांतर होता है, यानी कि डेल्टा वी होता है, ये कभी भी जीरो ना हो। डेल्टा वी को हम लोग सिंपली वी से भी डिनोट करते हैं। जब भी वी लिखा हो इसका मतलब डेल्टा वी ही होता है। जब भी वी लिखा होता है इसका मतलब होता है पोटेंशियल डिफरेंस, विभवांतर, तो ये जीरो ना हो। जैसे एक एग्जाम्पल मैं आपको दूं, मान लो कि ये हमारा कोई सिस्टम है, ये मान लीजिए 50 डिग्री सेल्सियस पे है ये वाला पार्ट, और ये मान लो कि 10 डिग्री सेल्सियस पर है। अब क्या होगा, हीट का ट्रांसफ़र होगा, हीट यानी कि ऊष्मा का प्रवाह होगा। क्या बता सकते हैं ऊष्मा का प्रवाह कहाँ से कहाँ होगा? ये होगा 50 डिग्री सेल्सियस से 10 डिग्री सेल्सियस तक, ऐसे, यानी कि हीट का ट्रांसफ़र होगा, हीट का फ्लो होगा, ऊष्मा का प्रवाह होगा। क्यों होगा? क्योंकि यहाँ तापमान में अंतर है, यानी जो हमारा तापमान में परिवर्तन है ये जीरो नहीं है। और तब तक ये ऊष्मा का प्रवाह होगा जब तक तापमान में क्या होगा, अंतर होगा। अब जैसे ही दोनों का तापमान बराबर हो जाएगा, मान लो दोनों का तापमान हो गया 30 डिग्री सेल्सियस, यहाँ भी हो जाएगा 30 डिग्री सेल्सियस। अब क्या होगा, जो ऊष्मा का प्रवाह है वो बंद हो जाएगा, क्योंकि तापमान में परिवर्तन क्या हो जाएगा, यहाँ पे जीरो हो जाएगा। ठीक वैसे ही होता है इलेक्ट्रिक करंट में। मान लो ये दो पॉइंट है, ठीक है, एक पॉइंट ए है और यहाँ एक पॉइंट बी है। इस दोनों के बीच में जो पोटेंशियल डिफरेंस है, ठीक है, इस दोनों के बीच में जो पोटेंशियल डिफरेंस है, अगर ये जीरो हो जाएगा तो यहाँ से कोई भी करंट का फ्लो नहीं होगा। अगर ये पोटेंशियल डिफरेंस जीरो नहीं है तब जाकर के करंट फ्लो होगा हाई पोटेंशियल से लो पोटेंशियल की तरफ। तो जीरो के बीच विभवांतर शून्य ना हो, ये जरूरी है। शून्य हो जाएगा तो फिर करंट का फ्लो होगा ही नहीं। किसी विद्युत परिपथ में विद्युत धारा बनाए रखने के लिए डैश अपनी रासायनिक ऊर्जा खर्च करता है, ये हो जाएगा सेल, ठीक है, सेल। सेल क्या करता है, सेल विद्युत धारा बनाए रखता है किसी विद्युत परिपथ में। विद्युत धारा बनाए रखने का मतलब समझ रहे हो कि जो पोटेंशियल डिफरेंस होगा, जिस भी दो पॉइंट के बीच में करंट फ्लो हो रहा है उसके बीच जो पोटेंशियल डिफरेंस होगा ये जीरो नहीं होगा। तो सेल का यही काम है। सेल क्या करता है, ये पोटेंशियल डिफरेंस जीरो नहीं होने देता है, और जब तक ये जीरो नहीं होगा करंट का फ्लो होगा। अब सेल अगर इसे जीरो नहीं होने दे रहा है तो इसके बदले में सेल कुछ एनर्जी को खर्च करता है। तो जो सेल होता है उसके अंदर केमिकल रिएक्शंस होते रहते हैं, रासायनिक अभिक्रियाएं होती रहती है और इससे रासायनिक ऊर्जा बनता है और वो खर्च करके ये पोटेंशियल डिफरेंस को जीरो नहीं होने देता है। यानी सेल क्या करेगा, सेल केमिकल एनर्जी को कन्वर्ट करता है इलेक्ट्रिक एनर्जी में। एकांक आवेश को एक बिंदु से दूसरे बिंदु तक ले जाने में किए गए कार्य को क्या कहा जाता है? एक यूनिट चार्ज को, ठीक है, एक यूनिट चार्ज को, एकांक आवेश को एक बिंदु से दूसरे बिंदु तक ले जाने में जो काम किया जाता है, काम जिसे हम डब्ल्यू से डिनोट करते हैं, उसको हम लोग बोलते हैं विभवांतर।
तो ये फॉर्मूला आपको ध्यान में रखना है। इसको आप ऐसे भी याद रख सकते हो, W is equal to V into में क्यू। इस पर न्यूमेरिकल भी पूछा जाता है एग्जाम में, तो न्यूमेरिकल के लिए मैंने तो वीडियो डाला ही हुआ है, एक सिंगल वीडियो सारे Chapters को मिला करके आप उसे देख सकते हो। तो ये विभवांतर हो जाएगा। विद्युत विभवांतर का एसआई मात्रक क्या है? तो इलेक्ट्रिक पोटेंशियल डिफरेंस का एसआई मात्रक होता है वोल्ट। एक वोल्ट बराबर क्या होता है? तो W is equal to Q into में वी मैंने आपको बताया। अगर हम यहाँ वी लिखें तो ये W बटे में Q हो जाएगा। अगर W ये एक जूल हो जाए, Q ये एक कूलम हो जाए, तो ये हमारा एक वोल्ट मिल जाएगा। तो एक वोल्ट बराबर हो जाएगा एक कूलम, सॉरी एक जूल बटे में एक कूलम। तो ए इसका राइट आंसर होगा। विभवांतर की माप एक यंत्र द्वारा की जाती है जिसे डैश कहते हैं। विद्युत धारा को मापने के लिए एमीटर लगाया गया था। अब विभवांतर मापना है किसी दो पॉइंट के बीच में तो हम यूज करेंगे वोल्ट मीटर। ठीक है, याद रखिए वोल्ट मीटर है, वोल्टामीटर नहीं है। वोल्टामीटर अलग होता है, वोल्ट मीटर अलग होता है। और वोल्ट मीटर का भी सिंबल आप ध्यान में रखो, सर्किट में आपको कभी भी ये सिंबल दिखे, यहाँ मान लो पॉजिटिव नेगेटिव भी लिखा हो सकता है, तो ये हो गया हमारा वोल्ट मीटर। ये क्या मापेगा? ये पोटेंशियल डिफरेंस मापेगा, विभवांतर मापेगा किसी दो पॉइंट के बीच में। एमीटर और वोल्टमीटर को परिपथ में क्रमशः डैश में जोड़ा जाता है। एमीटर मैंने आपको बताया कुछ इस प्रकार से सिंबल होता है इसका, ये इसका सिंबल हो गया और ये हमारा वोल्टमीटर हो गया। कभी भी सर्किट में, कभी भी परिपथ में एमीटर को जोड़ा जाता है सीरीज में, यानी कि श्रेणी क्रम में, और वही वोल्टमीटर को जोड़ा जाता है पैरेलल में। ये आप देख सकते हैं। यहाँ देखो ये एक एमीटर लगा हुआ है, तो ये क्या है, सर्किट में सीरीज में लगा हुआ है, और यही वोल्टमीटर देखो पैरेलल में लगा हुआ है। तो एमीटर ये श्रेणी क्रम में होगा और वोल्टमीटर ये समानांतर क्रम में होगा। तो ए इसका राइट आंसर होगा। किसी धातु के तार में प्रवाहित होने वाली विद्युत धारा उस तार के सिरों के बीच विभवांतर के अनुक्रमानुपाती होती है, परंतु तार का तापमान एक समान रहना चाहिए। यह किसका नियम है? ये ओम का नियम है, ये आप सबको याद भी होगा, ओम का नियम। ओम कहता है V directly proportional to I होता है, V directly proportional to I होता है, लेकिन इसके लिए एक कंडीशन है कि जो हमारा टेम्परेचर होना चाहिए कांस्टेंट होना चाहिए। अगर हम तापमान को नियत रखें, यानी जो हमारा तार होगा, कोई भी तार होगा, मान लो कॉपर वायर है, मान लो तांबे का तार है, और इसका दो पॉइंट है, मान लो ये एक ए है और ये एक बी है, इस दोनों के बीच पोटेंशियल डिफरेंस मान लो वी है, तो अगर आप इस तार का जो तापमान है उसको नियत कर दें, कांस्टेंट कर दें, तो V डायरेक्टली I के हो जाएगा। यानी आप इस दो पॉइंट के बीच पोटेंशियल डिफरेंस डबल कर दो तो करंट डबल हो जाएगा। मान लो पहले यहाँ से फ्लो हो रहा था दो एम्पियर और यहाँ विभवांतर मान लो यहाँ था दस वोल्ट और यहाँ था जीरो वोल्ट। अब मान लो दस वोल्ट से अगर आप बीस वोल्ट कर दो, यहाँ बीस वोल्ट यहाँ जीरो वोल्ट, तो यहाँ पहले पोटेंशियल डिफरेंस कितना, कितना था, दस था, बाद में अब बीस हो गया, तो यहाँ करंट अब जो फ्लो होना होगा ये हो जाएगा चार एम्पियर। पोटेंशियल डिफरेंस चेंज करोगे करंट उसी रेट में बदल जाएगा, चेंज हो जाएगा। तो ये ओम का नियम है। ओम के नियम से हमें एक स्ट्रेट लाइन कर ग्राफ मिलता है, ये ग्राफ मिलता है, यहाँ आप देख सकते हो। देखो जब विभवांतर चार वोल्ट था तब करंट एक एम्पियर था। जब विभवांतर को बढ़ा करके चार दूनी आठ, आठ वोल्ट कर दिया, तब करंट बढ़ करके भी डबल हो गया, दो एम्पियर। जब विभवांतर को चार से बारह किया यानी तीन गुना किया तो करंट भी देखो पहले के तीन गुना हो गया, पहले एक था बाद में तीन एम्पियर हो गया। तो आप यहाँ क्या देख रहे हैं कि V डायरेक्टली I के है। V को आप डबल करो I डबल हो जाएगा, V को ट्रिपल करो I ट्रिपल हो जाएगा, V को फोर टाइम्स कर दो I फोर टाइम्स हो जाएगा। और इसी को हम लोग क्या करेंगे, यहाँ से ऐसे लिखेंगे V is equal to I, I into में R, और ये R हो जाएगा V बटे में I। इस R को हम लोग बोलते हैं रेजिस्टेंस यानी कि प्रतिरोध। तो ओम का नियम यह कहता है कि अगर तार का हम तापमान नियत रखें तब V बटे में I का जो मान होगा वो नियत होगा, और ये जो V बटे में I जो मान आता है जो कि नियत होता है, ये कौन क्या कहलाता है, प्रतिरोध कहलाता है। मतलब किसी भी तार के लिए, किसी भी तार का अगर आप V चेंज करो, V डबल करो तो I भी डबल हो जाएगा, V फोर टाइम्स कर दो तो I भी फोर टाइम्स हो जाएगा, लेकिन V बटे में I जो होगा उसका मान नियत रहने वाला है, उसका मान नहीं बदलेगा, बशर्ते तार का तापमान नियत होना चाहिए। तो ये आपको रिलेशन ध्यान में रखना है, R is equal to V बटे में I। तो यहाँ से आप ऐसा मत सोच लेना कि अगर आप करंट को बढ़ाओगे, यहाँ से आप ऐसे मत सोचना कि R inversely proportional to I है, यहाँ से अगर आप करंट को बढ़ाओगे तो रेजिस्टेंस कम हो जाएगा। मतलब कोई तार था, वहाँ से चार एम्पियर करंट फ्लो हो रहा था, मान लो उसका जो प्रतिरोध है वो दस ओम था, अगर आप चार के बजाय आप वहाँ पर आठ कर दो तो ऐसा नहीं है कि प्रतिरोध घट के दस से पाँच हो जाएगा। करंट को बढ़ाओगे घटाओगे प्रतिरोध में कोई फर्क नहीं आएगा, क्योंकि करंट को बढ़ाओगे घटाओगे तो ये पोटेंशियल डिफरेंस भी चेंज हो जाएगा और ये रेशियो कुछ इस प्रकार से अपने आप को एडजस्ट करेगा कि ओवरऑल we बटे आई का मान जो होगा, जो कि हमें प्रतिरोध देता है, वो नहीं बदलेगा, वो चेंज नहीं होगा। ओम का नियम डैश के बीच संबंध को दर्शाता है। ओम का नियम, ओम का नियम V डायरेक्टली I जो मैंने अभी आपको बताया, ये धारा और विभवांतर के संबंध को दर्शाता है। क्या होता है ये? R is equal to V बटे में आई। ओम के नियम के अनुसार V बटे आई एक नियतांक होता है जिसे डैश कहते हैं। इसे क्या कहते हैं? प्रतिरोध कहते हैं, रेजिस्टेंस बोलते हैं इसे। एक ओम बराबर, ये ऊपर में बताना है कि आपको क्या होगा न्यूमरेटर में। तो R is equal to V बटे में आई होता है। R को हम लोग प्रतिरोध बोलते हैं, प्रतिरोध का एसआई मात्रक ओम होता है और ओम को हम लोग इस प्रकार से डिनोट करते हैं। तो अगर पोटेंशियल डिफरेंस हमारा एक वोल्ट हो जाए, करंट हमारा एक एम्पियर हो जाए, तो ये हमारा हो जाएगा एक ओम। ठीक है, तो एक ओम बराबर एक वोल्ट बटे में एक एम्पियर, बी इसका राइट आंसर होगा। प्रतिरोध का एसआई मात्रक क्या होता है? प्रतिरोध का एसआई मात्रक ओम होता है। यदि किसी प्रतिरोधक का प्रतिरोध दुगुना हो जाए तो उससे प्रवाहित होने वाली धारा डैश हो जाती है। यानी पहले प्रतिरोध आर था, अब ये बढ़कर टू आर हो गया, तो क्या हो जाएगा? धारा प्रवाहित होने वाली धारा क्या हो जाएगा? आधी हो जाती है। ठीक है, तो आधी हो जाती है। प्रतिरोध क्या होता है? प्रतिरोध होता है रुकावट।
रुकावट, रास्ते का रुकावट, रास्ते में रुकावट, किसके रास्ते में? करंट जिस रास्ते में फ्लो हो रहा है उसमें। तो अगर प्रतिरोध दुगुना हो गया यानी रुकावट आप पहले से भी ज़्यादा हो गया, सीधे डबल हो गया, तो करंट के फ्लो होने में काफ़ी प्रॉब्लम होगी। तो इसे हम बोलेंगे कि करंट घट जाएगी यानी पहले की आधी हो जाएगी। अब ये आधी कैसे? तो R is equal to V बटे में आई। अगर आप आर को डबल कर दो, इसको टू टाइम्स कर दो, तो करंट पहले के आधी हो जाती है। आप बोलोगे कि आप कैसे लगा दिए, अभी तो आपने बोला कि आर इन्वर्सली आई नहीं लगाना है। देखिए अगर आप आई चेंज करोगे तो प्रतिरोध चेंज नहीं होगा, लेकिन अगर आप प्रतिरोध चेंज कर दो तो आई चेंज हो जाएगा। इसका कारण मैं आपको बता चुका हूं, अगर आप आई चेंज करोगे तो वी भी चेंज हो जाएगा, लेकिन वी बटे में आई चेंज नहीं होगा। या फिर आप वी चेंज करोगे तो आई भी चेंज हो जाएगा, लेकिन वी बटे में आई चेंज नहीं होगा। लेकिन अगर आप प्रतिरोध ही चेंज कर दो तो करंट बदल जाएगा। प्रतिरोध बढ़ाओगे करंट घट जाएगा। जिस रेट से आप प्रतिरोध बढ़ाओगे विद्युत धारा उसी रेट से घट जाती है। स्रोत की वोल्टता में बिना कोई परिवर्तन किए परिपथ की विद्युत धारा को नियंत्रित करने वाले अवयव को क्या कहते हैं? क्या कहना है? धारा को नियंत्रित करने वाले अवयव को क्या कहते हैं? धारा नियंत्रित करना है वो भी स्रोत की वोल्टता में बिना कोई परिवर्तन किए। देखिए R is equal to V बटे में आई मैंने आपको बताया। हमें क्या करना है? आई को चेंज करना है। हमें इस आई को चेंज करना है, लेकिन इस वी को फिक्स रखना है। अभी मैंने आपको बताया कि अगर आप आई चेंज करोगे तो वी भी चेंज हो जाएगा, बट we बटे आई ये कांस्टेंट रहेगा। लेकिन यहाँ साफ तौर पे कहा गया है कि हमें वी को ही, आई को सिर्फ चेंज करना है, वी को चेंज नहीं करना है। स्रोत की वोल्टता में बिना कोई परिवर्तन किए परिपथ की धारा को नियंत्रित करने वाला अवयव को क्या कहते हैं? इसे हम बोलते हैं परिवर्ती प्रतिरोध, वेरिएबल रेजिस्टेंस। सी इसका राइट आंसर होगा। जो वेरिएबल रेजिस्टेंस होता है सर्किट में वो क्या करेगा? वोल्टेज को चेंज नहीं होने देगा, लेकिन करंट को चेंज करेगा। करंट को कैसे चेंज होगा? नाम देखो, नाम से क्लियर, परिवर्ती प्रतिरोध यानी कि वेरिएबल रेजिस्टेंस। जो ये प्रतिरोध होगा ये बदलेगा, यानी हम करंट को चेंज करेंगे लेकिन प्रतिरोध में परिवर्तन करके, वोल्टेज में चेंज करके नहीं। मैंने आपको बताया ना कि अगर आप रेजिस्टेंस बढ़ाओगे तो करंट का फ्लो पहले से कम होगा, अगर आप इसको कम करोगे तो करंट का फ्लो ज़्यादा होगा। तो हम लोग करंट को कंट्रोल करेंगे रेजिस्टेंस को चेंज करके। अगर बार बार रेजिस्टेंस चेंज हो रहा है तो वो हो गया वेरिएबल रेजिस्टेंस, परिवर्ती प्रतिरोध। किसी चालक का प्रतिरोध निर्भर करता है। अब ये एक अच्छा सवाल है, यहाँ आप ध्यान से सुनिएगा। प्रतिरोध यानी कि रेजिस्टेंस, तो कोई कंडक्टर है उसका प्रतिरोध किस पर निर्भर करता है? आपने एक फॉर्मूला देखा होगा R is equal to rho L by A, इसको तो आप ध्यान रखो ही। और यहाँ देखो आर डायरेक्टली एल के होता है, आर इनवर्सली एरिया के होता है। तो चालक जितना लंबा होगा करंट को उतना ज़्यादा डिस्टेंस ट्रेवल करना होगा, यानी कि उसके रास्ते में उतना ही ज़्यादा रुकावट आएगा। तो अगर आप लेंथ बढ़ा दो, चालक की लंबाई बढ़ा दो तो प्रतिरोध बढ़ जाएगा। अगर आप चालक की मोटाई बढ़ा दो एरिया यानी कि cross area of cross section. मान लो कोई तार पहले इतना पतला था, बाद में ये अब इतना मोटा हो गया, यानी पहले अगर ये ए वन था, ये क्रॉस सेक्शन, कोई सा भी क्रॉस सेक्शन उठा सकते हो, कार्ड का क्षेत्रफल, ये अब ए टू है, ये पहले ए वन था, तो ए टू ज़्यादा हो गया ए वन। इसका मतलब ये हुआ कि ये वाला जो तार है मोटा वाला, इसमें ज़्यादा, हाँ, इसमें कम प्रतिरोध होगा और इस पतले वाले में ज़्यादा प्रतिरोध होगा। अब इसको पतली गली समझ सकते हो कि गली जितना पतली होती है चलने में उतना ही ज़्यादा कंजेस्टेड होता है, और गली जितनी चौड़ी होती है चलने में उतना ही हमें कम प्रॉब्लम होता है। ठीक ऐसे ही समझ लो कि जितना मोटा तार करंट फ्लो होने में उतना ही कम प्रॉब्लम। तो एरिया ऑफ क्रॉस सेक्शन के साथ इसका उल्टा रिलेशन है, जितना मोटा तार होगा प्रतिरोध उतना ही कम होगा, और जितना लंबा तार होगा प्रतिरोध उतना ही ज़्यादा होगा। तो ये दो तो आपको यहाँ से दिख ही रहा है। तो किसी चालक की प्रतिरोध पर निर्भर करता है, सही है, चालक की मोटाई पर भी निर्भर करता है। अब है चालक की पदार्थ की प्रकृति। ये जो आप रो देख रहे हो ना, ये रो, ये दो चीज़ों पर डिपेंड करता है। आप इतना तो समझ रहे हो कि अगर हम रो को बढ़ा दें तो रेजिस्टेंस क्या हो जाएगा, बढ़ जाएगा। अगर आप रो को घटा दो तो रेजिस्टेंस घट जाएगा। तो ये जो रो है ये खुद दो चीज़ों पर डिपेंड करता है। एक तो टेम्परेचर, टेम्परेचर अगर आप बढ़ा दो, टेम्परेचर अगर आप बढ़ा दो तो ये रो बढ़ जाएगा। और दूसरा है नेचर ऑफ मटेरियल, यानी कि पदार्थ की प्रकृति। नेचर ऑफ मटेरियल, जैसे मान लो पहले तांबे का तार था, अब मैंने चेंज कर दिया एल्यूमिनियम का तार ले आया, तो मटेरियल चेंज हो गया। पहले तांबा था, अब एल्यूमिनियम है, तो मटेरियल चेंज होगा, ये रो चेंज हो जाएगा, यानी कि रेजिस्टेंस चेंज हो जाएगा। जिस भी फैक्टर पे, जिस भी फैक्टर से रो बदल रहा है उस फैक्टर से प्रतिरोध तो बदलेगा ही बदलेगा। अब देखो ये जो रो है हम इसे बोलते हैं रेजिस्टिविटी। ये था रेजिस्टेंस और ये क्या है, रेजिस्टिविटी। रेजिस्टिविटी, इसी को हम लोग ये भी बोलते हैं specific resistance, specific resistance, specific resistance यानी कि विशिष्ट प्रतिरोध या फिर प्रतिरोधकता। नाम में आप अंतर ध्यान में रखना, सवाल में कभी भी आए प्रतिरोध या फिर प्रतिरोधकता तो ध्यान से पढ़ना क्या पूछा गया है कि दोनों में अंतर है। ये हो गया हमारा प्रतिरोधकता और ये हो गया हमारा प्रतिरोध, या फिर बोल दो इसे विशिष्ट प्रतिरोध। ये जो प्रतिरोधकता है ये नेचर ऑफ मटेरियल पर डिपेंड करेगा, साथ में टेम्परेचर पर डिपेंड करेगा। अगर ये कंडक्टर है तो टेम्परेचर बढ़ाएंगे, अगर ये कंडक्टर है, याद रखिएगा कंडक्टर चालक, अगर ये चालक है तो टेम्परेचर बढ़ाएंगे, रो बढ़ जाएगा। लेकिन जो हमारा ये प्रतिरोध है ये एल पर भी डिपेंड करता है, ए पर भी डिपेंड करता है और रो पर भी डिपेंड करता है। रो बोले तो टेम्परेचर पर और नेचर ऑफ मटेरियल पर भी डिपेंड करेगा। तो यहाँ हो जाएगा हमारा उपरोक्त सभी पर।
तार की लंबाई दुगुनी कर देने पर एमीटर का पाठ्यांक क्या होगा? तार की लंबाई दुगुनी कर दिया तो R is equal to rho L by A, R directly proportional to L होता है। अगर तार की लंबाई पहले से दुगुनी हो गई यानी कि ये टू एल हो गया, तो हमारा आर जो हो जाएगा ये टू आर हो जाएगा। तो ये सवाल कुछ इसी प्रकार से हो गया कि पहले आर था, प्रतिरोध पहले आर था, बाद में क्या हो गया टू आर हो गया, तो करंट क्या हो जाएगा पहले से, पहले के आधी हो जाती है करंट, तो आई बटे में टू आधा हो जाता है। एमीटर का पाठ्यांक, एमीटर क्या करता है, करंट मेजर करता है, तो एमीटर का पाठ्यांक क्या हो जाएगा, आधा हो जाएगा, क्योंकि करंट आधी हो जाती है। किसी चालक की प्रतिरोधकता किस पर निर्भर करती है? अब देखो यहाँ क्या पूछा है, प्रतिरोधकता। प्रतिरोधकता को हम लोग बोलते हैं रेजिस्टिविटी, रेजिस्टिविटी या फिर स्पेसिफिक रेजिस्टेंस, रेजिस्टेंस यानी कि विशिष्ट प्रतिरोध। ये सब नाम इंपॉर्टेंट है। इसे हम लोग रो से डिनोट करते हैं। ये रो सिर्फ दो ही फैक्टर पर डिपेंड करता है, एक हो गया टेम्परेचर और दूसरा हो गया nature of material. Nature of material बदल दोगे रो बदल जाएगा, टेम्परेचर चेंज करोगे तो भी रो चेंज हो जाएगा। टेम्परेचर अगर बढ़ा दो तो रो बढ़ेगा, लेकिन ये किस केस में, कंडक्टर के केस में, चालक के केस में। टेम्परेचर अगर बढ़ा दो तो ये रो घट जाएगा, लेकिन किस केस में, सेमी कंडक्टर के केस में। ये ध्यान रखना, यानी कि अर्धचालक के रूप में। अर्धचालक के केस में टेम्परेचर बढ़ाने से रेजिस्टिविटी प्रतिरोधकता ये घट जाती है और चालक के केस में तापमान बढ़ाओगे प्रतिरोधकता बढ़ जाती है। तो अब देखो सवाल में क्या पूछा है, किसी चालक का प्रतिरोधकता किस पर निर्भर करता है? चालक की लंबाई पर। चालक की लंबाई पर निर्भर नहीं करता है। चालक की लंबाई पर निर्भर करता है लेकिन वो प्रतिरोध होता है, प्रतिरोधकता नहीं होता। चालक की मोटाई पर भी प्रतिरोध निर्भर करता है, प्रतिरोधकता निर्भर नहीं करता, ये भी नहीं होगा। चालक की पदार्थ की प्रकृति पर ये हो जाएगा, सी ही है जो इसका राइट आंसर है। चालक का तापमान बढ़ाने पर प्रतिरोधकता, तो मैं आपको बता चुका हूं कि अगर चालक है, अगर कोई कंडक्टर है तो टेम्परेचर बढ़ाओगे तो इसकी जो रेजिस्टेंस रेजिस्टिविटी है ये भी बढ़ जाएगी। अब रेजिस्टिविटी के साथ आप रिलेशन जानते हो, R is equal to rho L by A होता है, तो आप ये बोल सकते हो कि अगर आप टेम्परेचर बढ़ा दो तो रेजिस्टिविटी बढ़ जाएगी, यानी कि रेजिस्टेंस भी बढ़ जाएगी। तो हमसे प्रतिरोधकता के बारे में पूछा है, तो प्रतिरोध भी होता तो हमारा आंसर नहीं बदलता, तो प्रतिरोधकता बढ़ जाती है। ठीक है, चालक का तापमान बढ़ाने पर प्रतिरोधकता बढ़ जाती है। प्रतिरोधकता का एसआई मात्रक क्या है? प्रतिरोध का एसआई मात्रक मैंने आपको बताया कि ओम होता है, इसका सिंबल ये होता है। आर इज इक्वल टू होता है रो एल बाई ए। अगर हम इसे ओम लिखते हैं, इसका तो हमें चाहिए प्रतिरोधकता का, रो का। लेंथ के लिए हमारा एसआई यूनिट होता है मीटर और एरिया के लिए होता है हमारा मीटर स्क्वायर। एक मीटर से स्क्वायर खत्म हो जाएगा तो यहाँ से आर आ जाएगा हमारा ओम मीटर। तो प्रतिरोधकता का एसआई मात्रक ओम मीटर होता है। निम्न में से कौन प्रतिरोधकता के बढ़ते हुए क्रम में आयोजित है? यानी कि हमें देखना है ऑर्डर जिसमें प्रतिरोधकता क्या है, बढ़ रही है। तो सबसे ज़्यादा जो प्रतिरोधकता है, सबसे ज़्यादा रेजिस्टिविटी ये किसका होता है? सबसे ज़्यादा रेजिस्टिविटी होता है नॉन मेटल का, सबसे ज़्यादा अधातु का, उससे कम होता है अलॉय का यानी कि मिश्र धातु का, और सबसे कम होता है मेटल का। तो हमसे पूछा है बढ़ते हुए क्रम में, तो सबसे कम धातु का, उससे ज़्यादा मिश्र धातु का, और सबसे अधिक होगा अधातु का। तो सी इसका राइट आंसर होगा। मिश्र धातुओं की प्रतिरोधकता यानी कि रेजिस्टिविटी रो उनकी अवयवी धातुओं की अपेक्षा, जैसे कि मान लो कि नाइक्रोम है, नाइक्रोम एक अलॉय है, एक मिश्र धातु है, ये, ये बना होता है निकल से, क्रोमियम से, आयरन से और मैंगनीज से। ये सारी धातुएं मिलकर के नाइक्रोम मिश्र धातुएं बनाती है। तो होगा ये, आपको पता होगा वैसे भी, जो नाइक्रोम का तार है इसका यूज किया जाता है हीटर में, ठीक है, हीटर में। इसका कारण यह है कि इसका रेजिस्टेंस बहुत ही ज़्यादा होता है, ठीक है, इसका जो प्रतिरोध होता है ये हाई होता है। इसका जो प्रतिरोध है नाइक्रोम मिश्र धातु का, इसका प्रतिरोध निकल से भी ज़्यादा होगा, क्रोमियम से भी ज़्यादा होगा, आयरन से भी ज़्यादा होगा, मैंगनीज से भी ज़्यादा होगा। हम मिश्र धातु बनाते ही इसीलिए है ताकि उसका जो प्रतिरोध है, उसका जो प्रतिरोधकता है ये बढ़ जाए, तो अधिक होती है, इसका राइट आंसर होगा। धातुओं और मिश्र धातुओं की प्रतिरोधकता का परिसर क्या है? तो धातुओं और मिश्र धातुओं की प्रतिरोधकता बहुत ही कम होगा, ठीक है, क्योंकि करंट यहाँ से अच्छे से फ्लो होता है। तो 10 पे पावर 12 ओम मीटर से 10 पे पावर 17 ओम मीटर, ये तो होगा नहीं, ये तो बहुत ही ज़्यादा हो गया हमारा रेजिस्टिविटी, ये तो होगा नहीं, कम होना चाहिए। तो ये होता है ten to the power minus eight ohm metre से ten to the power minus six ohm metre. ये आप धातु और मिश्र धातु दोनों के लिए बोल सकते हो, दोनों के लिए NCERT के बुक में यही दे रखा है। और 10 पे पावर 12 से 10 पे पावर 17, यानी ये जो ए वाला जो है इसको भी आप याद रख सकते हो, ये हो गया हमारा विद्युत रोधी के लिए, विद्युत रोधी के लिए यानी कि इंसुलेटर्स के लिए। तो अगर हमारा मेटल है या फिर अलॉय है, मिश्र धातु है, तो इसके लिए जो हमारा रेंज है रेजिस्टिविटी का, ये क्या हो जाएगा, 10 पे पावर माइनस आठ ओम मीटर से 10 पे पावर माइनस छः ओम मीटर। अगर हमारा इंसुलेटर है या फिर नॉन मेटल है बोल सकते हो, इसका हो जाएगा 10 पे पावर 12 ओम मीटर से 10 पे पावर 17 ओम मीटर। विद्युत बल्ब का तंतु के रूप में किसका उपयोग किया जाता है? जो हमारा इलेक्ट्रिक बल्ब होता है उसमें जो फिलामेंट होता है उसमें किसका उपयोग किया जाता है? उसमें उपयोग किया जाता है टंगस्टन का। टंगस्टन का सिंबल होता है डब्लू, कैपिटल डब्लू।
विद्युत का सबसे अच्छा चालक कौन होता है? विद्युत का सबसे अच्छा चालक होता है सिल्वर, ठीक है, symbol A G, atomic number 47। विद्युत का सबसे अच्छा चालक सिल्वर होता है, याद रखिएगा। निम्न में से कौन विद्युत रोधी है, यानी कि इंसुलेटर है, यानी इससे होकर के करंट फ्लो नहीं होती है। तो एबोनाइट, डायमंड, कांच, इनमें से सभी इसका राइट आंसर होगा। चार ओम प्रतिरोध के किसी तार की मोटाई दुगुनी कर दी जाती है, तार का नया प्रतिरोध क्या होगा? मान लीजिए ये कोई तार था, ठीक है, ये कोई तार था, इसका लेंथ एल था और इसका प्रतिरोध चार ओम था। अब क्या हुआ, इसी तार को इसी तार को कोई नया तार नहीं लाया गया, बोला है ना कि चार ओम प्रतिरोध के किसी तार की मोटाई को। अब होगा ये कि हमने क्या किया, इसके मोटाई को बढ़ा दिया, दुगुनी कर दिया, यानी पहले मान लो इसका एरिया ऑफ क्रॉस सेक्शन जो काट का क्षेत्रफल था पहले अगर ए था तो अब ये टू ए हो जाएगा, तो लेंथ छोटा हो जाएगा, क्योंकि हमने कोई नया तार नहीं लाया है, हमने कोई नया तार नहीं लाया है जिसका लेंथ एल ही था और इसका मोटाई डबल हो जाए। हमने इसी तार को क्या किया होगा, चेंज किया होगा और इसके लेंथ को कम करके इसके मोटाई को बढ़ा दिया होगा। तो अब आपको ध्यान में ये रखना है, सवाल में कभी भी खींच कर आए, खींच कर यानी कि स्ट्रेचिंग, स्ट्रेचिंग, या फिर यहाँ सवाल में नहीं दे रखा है कि खींच कर, लेकिन यहाँ साफ साफ पता चल रहा है कि चार ओम प्रतिरोध के किसी तार की मोटाई को दुगुनी कर दी जाती है। यहाँ भी कोई नया तार नहीं लाया गया है, वही तार है और उसके लेंथ में चेंज करके मोटाई को चेंज किया गया है। तो ऐसे केस में जब कोई नया तार नहीं लाया, पहले ही वाले तार को चेंज किया है, वैसे केस में क्या होगा, जो हमारा आर होता है ये directly proportional to L square होता है, जो हमारा आर होता है ये इन्वर्सली प्रोपोर्शनल टू ए के स्क्वायर होता है, या फिर बोल दो जो आर होता है ये inversely proportional to R small R के स्क्वायर होता है। ये हो गया हमारा रेडियस, ये जो हमारा क्रॉस सेक्शन है ना, ये ये इसका जो रेडियस होगा आर, ये रिलेशन आपको ध्यान में रखना है। एक ये फॉर्मूला आपने देखा R is equal to rho L by A, यहाँ से आप देखो आर डायरेक्टली एल के होता है, आर इन्वर्सली ए के होता है और R inversely proportional to R square होता है। ये आपको फॉर्मूला नहीं लगाना है, ये फॉर्मूला आप तब लगाएंगे जब तार चेंज होगा, एक न्यू वायर लाएगा, एक नया तार लाएगा। यानी इसमें क्या होगा ना कि लेंथ को फिक्स कर देगा, सिर्फ एरिया चेंज करेगा, या फिर एरिया को फिक्स कर देगा, सिर्फ लेंथ चेंज करेगा। लेकिन अगर तार को चेंज नहीं किया गया है तो अगर आप लेंथ में चेंज करोगे तो एरिया भी ऑटोमेटिक चेंज हो जाएगा, और अगर आप एरिया चेंज करोगे तो लेंथ भी ऑटोमेटिक चेंज हो जाएगा, सेम तार के साथ अगर आप छेड़खानी करोगे तो। तो वैसे केस में आपको ये रिलेशन लगाना है। अब यहाँ देखो तार की मोटाई दुगुनी कर दी गई है, यानी कि सॉरी यहाँ पर radius to the power four दो, यहाँ पे चार होगा ये, यानी कि R inversely to R inversely proportional to small R to the power four. तो मोटाई दुगुनी कर दी जाती है। अगर मोटाई को दुगुनी कर दी गई तो प्रतिरोध पहले के एक बट्टा चार हो जाएगा। ए को अगर डबल कर दे तो आर क्या हो जाएगा, पहले के आर बटे में टू स्क्वायर, यानी कि आर बटे में चार हो जाएगा, यानी कि एक ओम हो जाएगा। तो ये अंतर है, थोड़ा सा आप ध्यान में रखना। प्रतिरोधकों को श्रेणी क्रम संयोजन में परिपथ के हर भाग में क्या समान होती है? अगर बहुत सारे रजिस्टर रजिस्टर्स को, ठीक है, ये सिंबल है रजिस्टर का, ये देखो कई सारे रजिस्टर है जिसे श्रेणी क्रम में जोड़ा गया है, ठीक है। एक मैं एक सर्किट बना लिया, ये प्लस ये माइनस, सारे ही रजिस्टर्स, मान लो ये आर वन है, ये are to है, ये आर थ्री है, सबका रेजिस्टेंस है R one R two R three. अब यहाँ से मान लो करंट फ्लो हुआ चार एम्पियर, इस वाले रेजिस्टेंस में भी, रजिस्टर में भी चार एम्पियर करंट जाएगा, इस वाले में भी चार ही एम्पियर जाएगा, इस वाले में भी चार ही एम्पियर जाएगा, क्योंकि सब के सब श्रेणी क्रम में जुड़े हुए हैं। तो विद्युत धारा समान होती है, लेकिन पोटेंशियल डिफरेंस अलग अलग होगा। इसका मान लो कुछ और होगा, वी वन होगा, इसका वी टू होगा, इसका वी थ्री होगा। तो श्रेणी क्रम में, श्रेणी क्रम में हर प्रतिरोधक के साथ करंट सेम होगा, लेकिन जो वी होगा ना, ये डिफरेंट होगा। कब? श्रेणी क्रम में। इसके ठीक उल्टा हो जाएगा पार्श्व क्रम में। हमारे घरों में विद्युत उपकरण किस क्रम में लगे होते हैं? जैसे कि बल्ब हो गया, पंखा हो गया, या फिर कोई भी विद्युत उपकरण हमारे घरों में जो हम लोग यूज करते हैं वो किसमें लगे होते हैं? वो लगे होते हैं पार्श्व क्रम में। पार्श्व क्रम यानी कि पैरेलल कॉम्बिनेशन में। विद्युत धारा के तापीय प्रभाव का उपयोग किया जाता है। विद्युत धारा का तापीय प्रभाव का उपयोग किया जाता है विद्युत हीटर में और इलेक्ट्रिक बल्ब में। जैसे मान लो हमने इलेक्ट्रिक एनर्जी दिया पंखे को, फैन को, हमने फैन को दिया इलेक्ट्रिक एनर्जी, विद्युत ऊर्जा। हम चाहते हैं ये जो विद्युत ऊर्जा है इससे ये पंखा सिर्फ रोटेट करे, सिर्फ क्या करे, रोटेट करे, सिर्फ घूमे, और हमें हवा चाहिए पंखे से। लेकिन आप पंखे को छू कर देखना, वो गर्म भी हो जाता है, वो पंखा गर्म भी हो जाता है। यानी हमारा जो विद्युत ऊर्जा है ये सिर्फ पंखे को घुमा ही नहीं रहा है, कुछ विद्युत ऊर्जा हमारा बेकार जा रहा है, ठीक है, व्यर्थ जा रहा है। हम ये व्यर्थ नहीं चाह रहे हैं, फिर भी ये जा रहा है। किसके फॉर्म में? हीट के फॉर्म में, उष्मा के रूप में। ये जो उष्मा निकला ये किस लिए निकला? क्योंकि हमने दिया इलेक्ट्रिक एनर्जी, यानी कि हमने दिया करंट। तो यही होता है विद्युत धारा का तापीय प्रभाव। हम देते हैं धारा, देते हैं कुछ और मकसद से, लेकिन कुछ एनर्जी वहाँ पे बेकार चली जाती है ऊष्मा के फॉर्म में। निम्न में से कौन जूल के तापीय नियम को दर्शाता है? जो अभी आप लोगों ने देखा ना विद्युत धारा का तापीय प्रभाव, उसी को हम लोग बोलते हैं हीटिंग इफेक्ट ऑफ करंट या फिर Joule's, Joule's law of heating effect, जहाँ H ऊष्मा, I धारा, R प्रतिरोध और T समय है। ये आपको ध्यान में रखना है कि H डायरेक्टली होता है I से, यानी कि जैसे मान लो ये कोई हमारा कोई भी उपकरण है, हर उपकरण के पास कुछ ना कुछ प्रतिरोध होता ही है, हर तार के पास कुछ ना कुछ प्रतिरोध होता ही है, यानी कुछ ना कुछ एनर्जी को वो व्यर्थ करेगा ही। तो मान लो ये कोई उपकरण है या फिर कोई तार है जिसका प्रतिरोध R है और यहाँ करंट फ्लो हो रहा है I, हमने फ्लो करवाया करंट को T समय के लिए। तो जूल का नियम ये कहता है कि आप जितना ज़्यादा करंट दोगे उतना ही ज़्यादा यहाँ से ऊष्मा निकलेगी, ठीक है, उतना ही ज़्यादा ये तार गर्म होगा। साथ में ये भी कहते हैं कि आप जितनी समय के लिए, आप जितने समय के लिए आप करंट फ्लो करवाओगे उतना ज़्यादा ऊष्मा मिलेगी, तो इसमें कोई शक नहीं है, जितना ज़्यादा देर तक आप करंट दोगे उतना ही ज़्यादा देर तक यहाँ से ऊष्मा निकलने वाली है। उसके बाद इस तार का प्रतिरोध जितना ज़्यादा होगा ऊष्मा उतना ही अधिक निकलेगी। फिर हम इस सबको क्या करेंगे, कंबाइन करेंगे, तो हमारा H हो जाएगा, सॉरी यहाँ आप H directly proportional to I square करो, ठीक है, यहाँ स्क्वायर होता है, तो H is equal to I square R T। तो यही आपको रिलेशन ध्यान में रखना है, H is equal to I square R T। इसी को बोलते हैं हम लोग Joule's law of heating effect, Joule के तापीय नियम। तो हमारा राइट आंसर हो जाएगा बी। टी समय में किसी स्रोत द्वारा प्रदान की गई ऊर्जा कितनी होती है जहां P परिपथ में स्रोत द्वारा निवेश की गई शक्ति है। धारा प्रवाह के लिए हम लोग सर्किट में क्या लगाते हैं, कौन सा स्रोत लगाते हैं, सेल लगाते हैं। तो मान लीजिए ये कोई सेल है, ये हमने एक सर्किट बना लिया, इसमें एक बल्ब लगा दिया, एक प्रतिरोध लगा दिया, प्रतिरोधक, यही तो हमारा स्रोत है जो विभवांतर को जीरो नहीं होने देगा, ठीक है, कुछ अपना केमिकल एनर्जी खर्च करेगा और विभवांतर को जीरो नहीं होने देगा। तो मान लीजिए इसका पावर P है, एनर्जी क्या होता है या फिर बोलो कि शक्ति क्या होता है, पावर क्या होता है। पावर होता है वर्क अपॉन टाइम, कार्य करने की दर, या फिर इसी को बोल सकते हो कि एनर्जी अपॉन टाइम, ऊर्जा की उपभोग करने का दर बोल सकते हो या फिर ऊर्जा स्थानांतरण का दर बोल सकते हो। और यहाँ से आप लिख सकते हो energy is equal to power into में टाइम। तो अगर इस स्रोत का, इस सेल का पावर P है और ये सेल अपने पावर को यूज करता है टी टाइम के लिए, यानी कि टी समय तक यूज करता है, तो इसने अपना टोटल एनर्जी खर्च किया P इंटू में टी, पावर इंटू में टाइम। तो यही हमसे सवाल ने पूछा है कि टी समय में किसी स्रोत द्वारा प्रदान की गई ऊर्जा कितनी होती है। और ये जो एनर्जी होता है ये केमिकल एनर्जी के फॉर्म में होता है, क्योंकि सेल के अंदर केमिकल रिएक्शंस होती रहती है, तो केमिकल एनर्जी के फॉर्म में होता है और ये केमिकल एनर्जी इलेक्ट्रिक एनर्जी में कन्वर्ट होती है।
तो P इंटू में टी इसका राइट आंसर होगा। मिश्र धातु नाइक्रोम कितने धातुओं का मिश्रण है? तो मिश्र धातु नाइक्रोम ये निकल का, क्रोमियम का, आयरन का, मैग्नीज का, चार धातुओं का मिश्रण है। ये आपके पिछले साल रेलवे के एग्जाम में पूछा जा चुका है। टंगस्टन का गलनांक आपको रटा होना चाहिए 3380 डिग्री सेल्सियस, यही NCERT में दे रखा है, तो आप 3380 डिग्री सेल्सियस एग्जैक्ट आप याद रखो। विद्युत बल्ब में कौन सी गैस भरी जाती है? विद्युत बल्ब में ऑक्सीजन को निकाल करके, यानी कि हवा को निकाल करके उसमें भरी जाती है, या तो नाइट्रोजन या फिर आर्गन। तो बी इसका राइट आंसर होगा। और विद्युत बल्ब का जो फिलामेंट होता है वो टंगस्टन का होता है, जिसका मेल्टिंग पॉइंट काफ़ी ज़्यादा होता है। निम्न में से कौन जूल के ताप नियम पर काम करता है? यानी कि जो अभी हम लोगों ने देखा H is equal to I square R T, इस पर कौन काम करता है? तो इलेक्ट्रिक आयरन टोस्टर हो गया, फ्यूज हो गया, इनमें से सभी इसका राइट आंसर होगा। जो हमारा फ्यूज वायर होता है इसका रेजिस्टेंस ज़्यादा होता है और मेल्टिंग पॉइंट कम होता है, ये आपको ध्यान में रखना है। जब भी ज़रूरत से ज़्यादा करंट फ्लो होगा तो ये फ्यूज वायर फ्यूज हो जाता है, यानी कि गल जाता है। गलने का मतलब क्या होता है कि सर्किट ब्रेक डाउन हो जाता है, सर्किट टूट जाता है, फिर पूरे घर की बिजली चली जाएगी। क्योंकि जो फ्यूज वायर होता है ना, इसे लाइव वायर के साथ, लाइव वायर के साथ कनेक्ट किया जाता है और ये सीरीज में लगा होता है, श्रेणी क्रम में लगा होता है। इसीलिए अगर जो फ्यूज तार होता है अगर वो गल जाता है तो सर्किट ब्रेक डाउन हो जाता है और पूरे घर की बिजली चली जाती है। अब ये भी क्या है ना कि Joule's law of heating effect पे काम करता है। मान लीजिए हमने फ्यूज तार लगा रखा है कि पाँच एम्पियर तक के करंट को ये झेल सकता है। मान लीजिए दस एम्पियर करंट आ गया, दस एम्पियर अगर करंट आ गया तो यहाँ से देख लो कि H, H directly proportional to I square है। अगर आप इसको करंट को बढ़ाओगे, करंट को अगर बढ़ाओगे तो उष्मा बहुत ज़्यादा उत्पन्न होगी, ठीक है, उष्मा बहुत ज़्यादा उत्पन्न होगी। और हमने तार का प्रतिरोध पहले ही ज़्यादा रखा है, यानी कि प्रतिरोध बढ़ाओगे तार का तो उष्मा और ज़्यादा उत्पन्न होगी, और जब ज़्यादा उष्मा उत्पन्न होगी तो गलनांक इसका कम है और ये तार गल जाएगा। तो कभी पूछे कि जो फ्यूज है ये किस नियम पर काम करता है, तो जूल के ताप नियम पर काम करता है। और भी रिलेटेड पॉइंट याद रख सकते हो कि इसे जीवित तार के साथ कनेक्ट किया जाता है, रेजिस्टेंस ज़्यादा होता है, मेल्टिंग पॉइंट कम होता है। फ्यूज वायर के बारे में पूछ लिया जाता है कि ये किसका मिश्र धातु होता है जनरली, तो ये लेड प्लस टीन का होता है, शीशा और टीन का मिश्र धातु होता है फ्यूज वायर, और इसे श्रेणी क्रम में जोड़ा जाता है।
विद्युत परिपथ में लगे फ्यूज के संबंध में निम्न में से कौन असत्य है? इसे युक्ति के साथ श्रेणी क्रम में जोड़ा जाता है, तो ये सही है। फ्यूज तार लेड और टीन का मिश्र धातु है, ये भी सही है। इसका प्रतिरोध उच्च और गलनांक कम है, ये भी सही है। प्रतिरोध उच्च होता है, गलनांक कम होता है। इसका प्रतिरोध निम्न और गलनांक उच्च होता है, ये गलत है। डी इसका राइट आंसर। ऊर्जा के उपभुक्त होने की दर को क्या कहते हैं? देखिए जो शक्ति होता है ये क्या होता है? वर्क अपॉन टाइम होता है, कार्य करने की दर या फिर ऊर्जा के खर्च होने का दर, तो ये शक्ति होता है। विद्युत शक्ति यानी कि P is equal to what, तो पावर बराबर क्या होता है? वर्क अपॉन टाइम, ये हम लोग जानते हैं। और थोड़ी देर पहले हम लोग हम लोगों ने देखा था V is equal to W by Q, यहीं से हम लोगों ने लिखा W is equal to V into में Q। तो अब इस W की जगह पर हम लोग लिख सकते हैं V into में Q बटे में T, और Q बटे में T ये क्या होता है? I होता है। तो यहाँ से हमारा पावर आ जाएगा V into में I, ये हमारा आ गया ये ऊपर वाला। V is equal to I into में R होता है, तो आप यहाँ पे लिख सकते हो V की जगह पर I into में R into में R, यानी कि power is equal to I square R, यानी कि हमारा ये वाला भी आ गया। इसी में आप I बराबर ये लिख सकते हो V बटे में R, तो आप पुट कर दो इसी में P is equal to V into में आई की जगह पर V बटे में R, तो P is equal to V square बटे में R। यहाँ से हमारा ये थर्ड भी आ गया, तो इनमें से सभी हमारा राइट आंसर होगा। और एनर्जी बराबर होता है पावर इंटू में टाइम, तो आप इस सब में अगर टाइम से मल्टीप्लाई कर दो तो ये सारे के सारे फॉर्मूले हो जाएंगे एनर्जी के, यानी कि ऊर्जा के। एक वाट बराबर क्या होता है, जहाँ V विभवांतर है A एम्पियर है, यानी कि V और A के टर्म में। तो पावर बराबर क्या होता है, V और A के टर्म में power is equal to V into में I होता है। तो P is equal to हो जाएगा हमारा, हमें एक वाट चाहिए, एक वाट चाहिए तो ये हमारा एक वोल्ट होना चाहिए, एक एम्पियर होना चाहिए, तो वन वी ए, बी इसका राइट आंसर। विद्युत ऊर्जा किसका गुणनफल है? विद्युत ऊर्जा तो energy is equal to power into में टाइम, शक्ति और समय का, शक्ति और समय का। एक किलोवाट घंटा कितने यूनिट के बराबर होता है? एक किलोवाट आवर ये एक यूनिट के बराबर होता है। ये आपको ध्यान में रखना है, बहुत पूछा जाता है। एक यूनिट यानी कि दो किलोवाट आवर दो यूनिट, पाँच किलोवाट आवर पाँच यूनिट, तो एक यूनिट हमारा राइट आंसर होगा। विद्युत ऊर्जा का व्यवहारिक मात्रक है, यानी कि जो कमर्शियल यूनिट है इलेक्ट्रिक एनर्जी का वो क्या है? किलोवाट घंटा और यूनिट। किलोवाट घंटा ये यूनिट ये एक ही चीज़ है, तो हम लोग ए और बी दोनों बोलेंगे।
और एक किलो वाट आवर बराबर एक यूनिट बराबर three point six into ten to the power six joule. Joule में हम लोग बोलेंगे एक किलो वाट आवर को three point six into ten to the power six. और एक हॉर्स पावर क्या होता है? सात सौ छियालीस वाट। अंतर क्या है? हॉर्स पावर ये शक्ति का यूनिट है और किलो वाट आवर ये ऊर्जा का यूनिट है। आवेशों के लिए धनात्मक और ऋणात्मक पदों का प्रयोग सबसे पहले किसने किया? हम लोग जो बोलते हैं ना कि पॉजिटिव चार्ज, नेगेटिव चार्ज, तो ये जो positive charge negative charge term है, ये सबसे पहले किसने यूज किया? ये थे बेंजामिन फ्रैंकलिन। सजातीय आवेशों के बीच हमेशा दो चार्ज हैं, मान लो दो चार्ज हैं और इस दोनों पे प्लस चार्ज है, यानी कि ये भी पॉजिटिव चार्ज है, ये भी पॉजिटिव चार्ज है, तो दो पॉजिटिव चार्ज हमेशा एक दूसरे को धक्का देते हैं, यानी ये दोनों पास नहीं आना चाहेंगे। तो सजातीय आवेशों के बीच हमेशा प्रतिकर्षण होता है। अब सिर्फ पॉजिटिव नहीं, मान लो दो नेगेटिव चार्ज हैं, इस दोनों के बीच में भी क्या होगा? प्रतिकर्षण होगा। तो आकर्षण किसके बीच में होगा? आकर्षण के लिए जरूरी हो कि एक प्लस चार्ज हो, एक माइनस चार्ज हो, तब इस दोनों के बीच में क्या होगा? आकर्षण होगा, एक दूसरे को अट्रैक्ट करेंगे। दोनों सेम नेचर का हुआ तो रिपेल करेंगे। यदि रो प्रतिरोधकता यानी कि रेजिस्टिविटी और सिग्मा, ये है सिग्मा चालकता यानी कि कंडक्टिविटी, तो निम्न में से कौन सही है? तो आपको ध्यान ये रखना है, जो हमारा कंडक्टिविटी होता है ये रेजिस्टिविटी के उल्टा होता है, इंपॉर्टेंट है, ध्यान में रखिएगा। यानी कि जहां जहां हम ये बोल रहे थे कि रेजिस्टिविटी बढ़ेगा, आप वहां पे ये बोल सकते हो कि कंडक्टिविटी घटेगा। फॉर एग्जाम्पल, सुचालक के लिए, कंडक्टर के लिए हमने आपसे कहा था कि जो टेम्परेचर बढ़ाएंगे तो क्या होगा, रेजिस्टिविटी बढ़ेगा। यानी आप यहाँ पे वहाँ पे ऐसे ही बोल सकते हो कि टेम्परेचर बढ़ाने से जो चालक है उसकी कंडक्टिविटी घट जाती है, यानी करंट फ्लो करने की टेंडेंसी घट जाती है। और सेमीकंडक्टर केस में, अर्धचालक के केस में टेम्परेचर बढ़ाने से रेजिस्टिविटी घटती थी, तो आप यहाँ पे ये बोल सकते हो कि टेम्परेचर बढ़ाने से कंडक्टिविटी बढ़ जाएगी। रेजिस्टिविटी और कंडक्टिविटी में उल्टा रिलेशन है। तो या तो आप बोल दो sigma is equal to one by rho, या फिर बोल दो rho equal to one by sigma, और इसी दोनों को अगर आप मल्टीप्लाई करो तो ये वन के बराबर आएगा। इनमें से सभी इसका राइट। इसी तरह से जो हमारा कंडक्टेंस होता है, देखिए इस कंडक्टिविटी को हम लोग स्पेसिफिक कंडक्टेंस भी बोलते हैं, स्पेसिफिक कंडक्टेंस। जिस तरह से हम लोग रेजिस्टिविटी को स्पेसिफिक रेजिस्टेंस बोलते हैं ना, ठीक वैसे ही कंडक्टिविटी को स्पेसिफिक कंडक्टेंस बोलते हैं, यानी कि विशिष्ट चालकता। तो जो हमारा स्पेसिफिक कंडक्टेंस होता है उसे हम लोग कैपिटल जी से डिनोट करते हैं, और ये होता है हमारा एक बटे में आर, ठीक है। यानी कि जो हमारा कंडक्टेंस होगा ये वन अपॉन रेजिस्टेंस होगा, और जो कंडक्टिविटी होगा ये वन अपॉन रेजिस्टिविटी होगा। किसी चालक का ताप बढ़ाने पर उसकी चालकता, एक चालक है, हमने उस चालक का टेम्परेचर बढ़ा दिया, हम लोगों ने देखा कि रेजिस्टिविटी क्या हो जाएगा, बढ़ जाएगा, या फिर बोल दो कंडक्टिविटी घट जाएगा, तो इसकी चालकता घटती है।
ऐसे पदार्थ जिसकी चालकता, जिसकी कंडक्टिविटी सुचालक और कुचालक के बीच में होती है, उसे क्या कहते हैं? उसे हम लोग बोलते हैं अर्धचालक, सेमीकंडक्टर, जैसे कि आर्सेनिक, जैसे कि सिलिकॉन, जैसे कि जर्मेनियम, ये सब। अर्धचालक पदार्थों की चालकता ताप बढ़ाने से, मैंने आपको बल, मैंने आपसे बताया कि अगर चालक है तो टेम्परेचर बढ़ाएंगे तो कंडक्टिविटी घट जाएगी, अगर सेमीकंडक्टर है तो टेम्परेचर बढ़ाने से कंडक्टिविटी बढ़ती है। तो अर्धचालक पदार्थों की चालकता ताप बढ़ाने से बढ़ती है। जिस ताप पर एक चालक अतिचालक में बदल जाता है उसे क्या कहते हैं? चालक के केस में, कंडक्टर के केस में मैंने आपसे कहा कि टेम्परेचर हम बढ़ा दें तो रेजिस्टिविटी बढ़ जाएगी, इसी को बोलते हैं हम लोग कंडक्टिविटी घट जाएगी। ये क्या है? कंडक्टर के केस में, यानी कि चालक के केस में। मान लीजिए कोई चालक है, कोई चालक है जिसका रेजिस्टेंस आर है, कोई कंडक्टर है जिसका रेजिस्टेंस आर है, अगर हम टेम्परेचर बढ़ाएंगे तो रेजिस्टेंस बढ़ेगा। इसी को हम लोग ऐसे बोल सकते हैं कि अगर हम टेम्परेचर को घटाएंगे तो रेजिस्टेंस घट जाएगा। हमने क्या किया, लगातार टेम्परेचर को कम किया, लगातार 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 हम लोगों ने टेम्परेचर को कम किया, फिर क्या हुआ, लगातार ये रेजिस्टेंस भी घटता चला गया। एक टाइम आया, एक टाइम आया, यानी कि एक ऐसा टेम्परेचर आया, ठीक है, एक ऐसा टेम्परेचर टी आया जहां पे रेजिस्टेंस घटते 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 कंडक्टर का रेजिस्टेंस जीरो हो गया। ऐसे टेम्परेचर को हम लोग बोलते हैं क्रिटिकल टेम्परेचर, ठीक है, यानी कि क्रांतिक ताप। और अब ये जो कंडक्टर था जिसे हम लोग चालक बोला करते थे, क्रिटिकल टेम्परेचर पर इसी कंडक्टर को हम लोग बोलेंगे सुपर कंडक्टर। बहुत ही कम ताप पर कोई चालक अतिचालक, यानी कि बहुत ही कम टेम्परेचर पर कोई कंडक्टर सुपर कंडक्टर में कन्वर्ट होता है। इस टेम्परेचर को पाना पॉसिबल नहीं है, इसीलिए नेचर में सुपर कंडक्टर होता नहीं है, बस हम लोग पढ़ते हैं। क्रांतिक तापमान पर एक चालक का प्रतिरोध कितना हो जाता है? घटकर शून्य हो जाता है। विद्युत धारा एक अदिश राशि है, विद्युत धारा के पास है। हमारा जो इलेक्ट्रिक करंट है ये एक स्केलर क्वांटिटी है, स्केलर क्वांटिटी है। स्केलर क्वांटिटी कौन होता है? जिसके पास सिर्फ मैग्नीट्यूड होता है, सिर्फ परिमाण होता है, डायरेक्शन यानी कि दिशा नहीं होता है। करंट के पास, करंट के पास परिमाण है, इतना ही नहीं दिशा भी है, ये आपको ध्यान में रखना है। जो विद्युत धारा है इसके पास मैग्नीट्यूड भी है, डायरेक्शन भी है, इसके बावजूद ये एक स्केलर क्वांटिटी है, क्योंकि कोई क्वांटिटी सदिश है या फिर अदिश है, सिर्फ ये कहकर हम लोग नहीं बताते हैं कि वो उसके पास परिमाण भी है और दिशा भी है। इसके लिए एक अलग कॉन्सेप्ट आता है, जो मेन कॉन्सेप्ट है हम लोग उसे पढ़ते ही नहीं है क्योंकि हमारे सिलेबस में नहीं है। तो करंट के पास मैग्नीट्यूड है, डायरेक्शन है, बट ये एक स्केलर क्वांटिटी है। तो हम क्या बोलेंगे? विद्युत धारा एक अदिश राशि है, विद्युत धारा के पास परिमाण और दिशा दोनों है। द्रवों में विद्युत धारा के प्रवाह के लिए जिम्मेवार होता है केवल इलेक्ट्रॉन, ये जिम्मेवार होता है किसी मेटल्स के लिए। किसी धातु के अंदर फ्री इलेक्ट्रॉन्स होते हैं, वही इलेक्ट्रिक करंट को फ्लो करवाता है।
धनात्मक और ऋणात्मक आयन, ये हो जाएगा हमारा ऐसा कंडक्टर, ठीक है, जो क्या हो, लिक्विड फॉर्म में हो, ठीक है, लिक्विड में हो, जैसे कि हमारा एसिड हो गया, बेस हो गया, सॉल्ट हो गया, ये सब क्या है, लिक्विड कंडक्टर है। इसमें नेगेटिव आयंस, पॉजिटिव आयंस होते हैं जो करंट को फ्लो करवाता है। इलेक्ट्रॉन और होल, इलेक्ट्रॉन और होल, होल ये पॉजिटिवली चार्ज स्पीसीज होते हैं, ये हमें मिलता है सेमीकंडक्टर में, ठीक है। तो सेमीकंडक्टर में ये आपको ध्यान में रखना है, सेमीकंडक्टर में इलेक्ट्रॉन और होल होगा जो करंट को फ्लो करवाएगा। द्रव्य चालक होगा, जैसे कि अम्ल क्षार और लवण हो गया, इसमें धनात्मक और ऋणात्मक आयंस होते हैं और केवल इलेक्ट्रॉन, सिर्फ फ्री इलेक्ट्रॉन के कारण धातुओं में करंट फ्लो होता है। तो हमसे द्रवों में पूछा था ना, तो बी इसका राइट आंसर होगा। हमारे घरों में आने वाली विद्युत धारा कैसी होती है? हमारे घरों में जो विद्युत धारा आती है वो होती है एसी, यानी कि ऑल्टरनेटिंग करंट। ऑल्टरनेटिंग करंट वो होता है जो अपने दिशा, जो अपना डायरेक्शन और मैग्नीट्यूड दोनों ही बदलते रहता है। इसमें से आप सिर्फ ये बोल सकते हो मैग्नीट्यूड का, तो इसमें मैग्नीट्यूड बदले ना बदले लेकिन डायरेक्शन चेंज होता है। तो आप बोल सकते हो कि ऑल्टरनेटिंग करंट वो होता है जो एक फिक्स टाइम इंटरवल के बाद अपने डायरेक्शन को चेंज करता है। तो हमारे घरों में आने वाली विद्युत धारा होती है प्रत्यावर्ती धारा, ऑल्टरनेटिंग करंट। जो चालक ओम के नियम का पालन नहीं करता उसे क्या कहते हैं? दो तरह का चालक होता है, एक वो जो ओम का नियम का पालन करता है उसे हम बोलते हैं ओमीय चालक, यानी कि ओमिक कंडक्टर, और एक वो होता है जो ओम का नियम का पालन नहीं करता है, जैसे कि सेमी कंडक्टर, जैसे कि सिलिकॉन हो गया, जर्मेनियम हो गया, ये सब क्या है, ओम के नियम का पालन नहीं करता है, इसे हम बोलते हैं अनओमीय चालक, ठीक है। तो अनओमीय चालक वो होगा जो ओम के नियम का पालन नहीं करेगा, यानी इसमें जो होगा वी डायरेक्टली आई, जो हम लोग बोलते हैं, हम लोग बोलते हैं ना कि जो आर होता है ये वी बट्टे में आई होता है, यानी कि अगर we change करोगे तो आई भी चेंज हो जाएगा, लेकिन वी बट्टे में आई चेंज नहीं होगा। लेकिन जो नॉन ओमिक कंडक्टर होते हैं, अनओमीय चालक होते हैं, उसमें अगर आप वी को चेंज करोगे तो भी प्रतिरोध चेंज हो जाएगा, आई को चेंज करोगे तो भी प्रतिरोध चेंज हो सकता है। वो हो गया हमारा नॉन ओमिक कंडक्टर, यानी कि ये ओम के नियम का पालन नहीं कर रहा है। डायोड आपने सुना होगा, डायोड हो गया, ये ओम के नियम का पालन नहीं करता है। लेकिन जो हमारा कॉपर हो गया, एल्यूमिनियम हो गया, सिल्वर हो गया, ये सब जो है, ये सब ओम के नियम का पालन करता है। चालकता, यानी यहाँ हमने बोला कंडक्टेंस का एसआई मात्रा क्या होता है, तो थोड़ी देर पहले मैंने आपको बताया जो कंडक्टेंस होता है ये एक बट्टे में रेजिस्टेंस होता है। तो अगर रेजिस्टेंस का एसआई मात्रक ओम है तो कंडक्टेंस का क्या हो जाएगा, ओम इनवर्स, यानी कि ओ एच एम। ओम होता है ना, ये ओम हो गया रेजिस्टेंस का, इसी का उल्टा कंडक्टेंस का हम लोग ऐसे बोलेंगे, या तो आप बोल दो महो जो यहाँ दे रखा है, या तो ओम इनवर्स जो यहाँ दे रखा है, और इसी को हम लोग बोलते हैं साइमन, ठीक है, ठीक है, साइमन। तो इनमें से सभी हमारा राइट आंसर हो जाएगा, इनमें से कोई सा भी आपसे पूछा जा सकता है एग्जाम में। और एक कंडक्टिविटी का मैंने आपको बताया था सिग्मा वन बाई रो, तो इस रो का होता है ओम मीटर, ओम मीटर, तो इसका क्या हो जाएगा ओम मीटर पे पावर माइनस वन। निम्नलिखित में से कौन असत्य है, कौन गलत है? धारा इलेक्ट्रॉन की गति की दिशा के विपरीत दिशा में प्रवाहित होता है, तो ये तो सही है। धारा घनत्व एक सदिश राशि है, यानी कि करंट डेंसिटी, करंट डेंसिटी जो कि होता है आई बटे में ए, ये एक सदिश राशि होता है, तो ये सही है। लवणीय विलयन अम्ल और क्षार चालक द्रव है, ये भी सही है। सबसे अच्छा चालक क्रमशः तांबा, चांदी, सोना और एल्यूमिनियम है, ये गलत है। सबसे अच्छा जो चालक होता है वो चांदी होता है, तो सबसे पहले चांदी आना चाहिए था, उसके बाद बाकी कोई और आता है, तो डी इसका राइट आंसर है। करंट डेंसिटी को हम लोग जे से डिनोट करते हैं, याद रखिएगा ये एक स्केलर क्वांटिटी है, सॉरी वेक्टर क्वांटिटी है। नेक्स्ट, एक तार में 20 माइक्रो एम्पियर की धारा 30 सेकंड तक बह रही है, तार से स्थानांतरित आवेश है, तो I is equal to होता है Q बटे में T। हमसे Q पूछा है तो I into में T लिखेंगे। I हमें दे रखा है 20 माइक्रो एम्पियर, तो माइक्रो एम्पियर को हम लोग एम्पियर में कन्वर्ट करेंगे तो एक माइक्रो बराबर होता है 10 पे पावर माइनस छः, तो हमने यहाँ लिखा 10 पे पावर माइनस छः, टाइम दे रखा है 30 सेकेंड, तो हम लोग यहाँ 30 डालेंगे, तो यहाँ से हमारा हो जाएगा टू थ्री या six into ten to the power minus four coulomb. C इसका राइट आंसर होगा। ताप बढ़ाने पर टेम्परेचर हमको क्या करना है, बढ़ाना है। तांबे की प्रतिरोधकता घटती है, तो टेम्परेचर बढ़ाने से प्रतिरोधकता घट जाती है, किस किस में, सेमीकंडक्टर। टेम्परेचर बढ़ाने से प्रतिरोधकता बढ़ जाती है, किस किस में, कंडक्टर, यानी इसी को आप बोल सकते हो मेटल, मेटल भी बोल सकते हो, और एलॉय के केस में भी यही होता है, मिश्र धातु के केस में भी यही होता है। तो नाइक्रोम की प्रतिरोधकता घटती है, ये भी गलत हो जाएगा, ये भी गलत हो जाएगा। सिलिकॉन की प्रतिरोधकता घटती है क्योंकि सिलिकॉन एक सेमीकंडक्टर है, तो यहाँ पर ये काम कर जाएगा, सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नाइक्रोम एक मिश्र धातु है, तो मिश्र धातु के केस में ताप बढ़ाओगे तो ये बढ़ेगा, तो इसीलिए बी भी नहीं होगा। एक्स दे रखा है 4 ओम है, वाई दे रखा है ये इतना ओम मीटर है। अब यहाँ देखो हमें एक्स दे रखा है 4 ओम, यानी ये क्या दे रखा है, ये हमारे पास रेजिस्टेंस है, यूनिट भी देख लो ओम दे रखा है। वाई हमें दे रखा है ये ओम मीटर, ओम मीटर किसका यूनिट होता है, ओम मीटर रो का होता है, प्रतिरोधकता का होता है। अब बोला है चालक की लंबाई आधी करने पर, तो ये मैं आपको बता चुका हूं कि जो आर होता है ये डायरेक्टली एल के होता है, जो हमारा प्रतिरोधकता होता है ये सिर्फ टेम्परेचर पर और नेचर ऑफ मटेरियल पर डिपेंड करता है, लंबाई पे, मोटाई पे, इस पर ये प्रतिरोधकता निर्भर नहीं करता, ये रो डिपेंड नहीं करता, रेजिस्टेंस डिपेंड करता है। तो अगर हम चालक की लंबाई को आधी कर दें तो जो प्रतिरोध होगा ये आधा हो जाएगा, लेकिन जो हमारा y होगा ये चेंज नहीं होगा, इसीलिए x हो जाएगा x बाई टू, वाई हमारा y ही रहेगा। बी इसका राइट आंसर होगा।
तीन प्रतिरोधों, यहाँ तीन कर दो, तीन प्रतिरोधों जिसका मान दो, चार और आठ ओम है को समानांतर क्रम में यानी कि पैरेलल क्रम में, पैरेलल कॉम्बिनेशन में जोड़ा जाता है, तंत्र का समतुल्य प्रतिरोध होगा, यानी कि सिस्टम का इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस क्या होगा। देखिए बहुत सारे रजिस्टर्स को जब हम पैरेलल कॉम्बिनेशन में लगाते हैं और फिर उसका जब हम इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस निकालते हैं, समतुल्य प्रतिरोध निकालते हैं और उसका जो हमें मान मिलता है वो सबसे छोटे का भी छोटा होता है। मतलब ये हुआ कि दो ओम, चार ओम, आठ ओम, जब इस तीनों का आप समतुल्य प्रतिरोध निकालोगे, आर इक्विवेलेंट निकालोगे, तो ये दो से भी छोटा आएगा। दो मैंने क्यों लिया? क्योंकि इस तीनों में सबसे छोटा क्या है? दो है। तो समानांतर क्रम में जोड़ने पर हमें समतुल्य प्रतिरोध छोटा से भी छोटा मिलता है। और वहीं अगर हम सीरीज की बात करें, श्रेणी क्रम में बात करें, तो बड़ा से भी बड़ा मिलेगा। यानी कि अगर हम श्रेणी क्रम में बात करें तो जो हमारा आर इक्विवेलेंट आता वो हमारा आठ से बड़ा आता। जो सबसे बड़ा प्रतिरोध वाला प्रतिरोधक होगा उससे भी बड़ा प्रतिरोध हमें मिलेगा। तो ये आप दो पॉइंट आप ध्यान में रख सकते हो कि समानांतर में छोटा से भी छोटा मिलेगा समतुल्य और श्रेणी में बड़ा से भी बड़ा समतुल्य मिलेगा। तो दो ओम से कम, ये इसका राइट आंसर होगा। किसी चालक की लंबाई आधी कर देने पर उसकी चालकता में कितना परिवर्तन होगा? कंडक्टिविटी यानी कि सिग्मा, चालकता बोले तो यहाँ पे कंडक्टिविटी, और जो हमारा कंडक्टिविटी होता है ये वन अपॉन रेजिस्टिविटी होता है। मतलब सवाल आपसे ये पूछा है कि किसी चालक की लंबाई आधी कर दें, जब हम लेंथ को आधी कर दें तो रेजिस्टिविटी पे क्या फर्क पड़ने वाला है? तो कोई फर्क नहीं पड़ेगा। रेजिस्टिविटी तो सिर्फ टेम्परेचर और नेचर ऑफ मटेरियल पे डिपेंड करता है, तो लेंथ पे कोई फर्क नहीं आएगा। सॉरी, चालकता पर या फिर बोल दो प्रतिरोधकता पर कोई फर्क नहीं आएगा, तो कोई परिवर्तन नहीं होगा। शुष्क सेल है यानी कि जो ड्राई सेल है क्या है? प्राथमिक सेल, द्वितीयक सेल, तृतीयक सेल, इनमें से कोई नहीं। शुष्क सेल हमारा होता है प्राथमिक सेल यानी कि प्राइमरी सेल। प्राथमिक सेल ये रिचार्जेबल नहीं होता है, यानी कि अगर एक बार ये डाउन हो गया तो फर्दर आप इसे रिचार्ज नहीं कर सकते हैं। एक बार ये डिस्चार्ज हो गया मतलब ये बेकार हो गया। अब इसमें जो केमिकल एनर्जी हमारा स्टोर होगा ये इलेक्ट्रिक एनर्जी में कन्वर्ट होगा, और एक बार सारा केमिकल एनर्जी खत्म हो गया तो ये डेड हो गया। वही हमारा जो अगर सेकेंडरी सेल होगा, जैसे कि आजकल हम लोग मोबाइल में बैटरी लगाते हैं, कोई भी बैटरी जिसे आप रिचार्ज कर सकते हो, जिसे आप रिचार्ज कर पा रहे हो, वो हमारा सेकेंडरी सेल है। इसमें क्या होगा, इसमें पहले इलेक्ट्रिक एनर्जी यानी कि हम इसको रिचार्ज करेंगे तो इलेक्ट्रिक एनर्जी कन्वर्ट होगा केमिकल एनर्जी में, केमिकल एनर्जी में, फिर केमिकल एनर्जी ये कन्वर्ट होगा इलेक्ट्रिक एनर्जी में। किसी चालक की प्रतिरोधकता और चालकता का गुणनफल निर्भर करता है, यानी किसी चालक की रेजिस्टिविटी और कंडक्टिविटी का जो प्रोडक्ट होगा ये किस पर डिपेंड करेगा। तो जो हमारा कंडक्टिविटी होता है ये वन अपॉन रेजिस्टिविटी होता है, तो सिग्मा इंटू में रो ये बराबर वन हो जाएगा। मतलब हमें क्या मिल रहा है, एक कांस्टेंट मिल रहा है। कांस्टेंट मिल रहा है मतलब ये किसी पर भी निर्भर नहीं करता है।
एक चालक प्रतिरोध को बैटरी से जोड़ा गया। शीतलन प्रक्रिया से चालक के ताप को कम किया जाता है तो प्रवाहित धारा का मान। शीतलन प्रक्रिया से जो हमारा कंडक्टर है, जो हमारा चालक है, उसके टेम्परेचर को कम किया गया। तो प्रवाही धारा का मान क्या होगा? टेम्परेचर को अगर हम कम कर दें तो रेजिस्टेंस क्या हो जाएगा? ज़्यादा हो जाएगा। सॉरी, माफ़ कीजिएगा, सीधा रिलेशन होता है, टेम्परेचर को हम कम करेंगे तो रेजिस्टेंस भी क्या हो जाएगा? कम हो जाएगा। प्रतिरोध भी क्या हो जाएगा? कम हो जाएगा। अगर प्रतिरोध कम हो गया तो करंट हमारा ज़्यादा हो जाएगा, क्योंकि प्रतिरोध क्या होता है? करंट के रास्ते का रुकावट होता है। तो रुकावट जितना ज़्यादा कम होगा करंट उतना ही ज़्यादा होगा, तो बढ़ेगा। ताप को कम किया जाए तो प्रवाही धारा का मान बढ़ेगा। 100 वाट का बिजली का बल्ब यदि 10 घंटे जले तो बिजली का खर्च होगा, यानी कि हमसे एनर्जी का कंजम्पशन पूछा है कि कितना एनर्जी खर्च होगा। तो हमारा एनर्जी होता है पावर इंटू में टाइम। पावर दे रखा है 100 वाट, टाइम हमें दे रखा है, ये हमारा वाट में है और टाइम हमें 10 घंटे, और हम लोगों का आंसर चाहिए इकाई में, इकाई यानी कि किलो वाट आवर में चाहिए। तो ये हमारा वाट आवर आ गया, इसमें हम लोग क्या करेंगे, हज़ार से अगर भाग लगा दें तो किलो वाट आवर में चेंज हो गया। ये दो जीरो से दो जीरो खत्म हो गया, आप इसे भी काट सकते हो। तो हमारा आंसर ए एक यूनिट आया, यानी कि एक किलो वाट आवर, तो एक इकाई हमारा राइट आंसर होगा। इलेक्ट्रॉन वोल्ट मात्रक है, इलेक्ट्रॉन वोल्ट ये ऊर्जा का मात्रक होता है। एक इलेक्ट्रॉन वोल्ट बराबर होता है one point six into ten to the power minus nineteen joule. तप्त तार एमीटर का प्रयोग किया जाता है, हॉट वायर एमीटर का प्रयोग किया जाता है। एमीटर का यूज आप लोग जानते हैं कि करंट को मेजर करने के लिए किया जाता है। तो सिर्फ अगर हम एमीटर बोलते हैं तो ये मेजर करता है डीसी, हम लोग का मतलब होता है कि डीसी करंट को मेजर कर रहा है। तप्त तार एमीटर ये एसी और डीसी दोनों को मापता है। एसी और डीसी दोनों मापने के लिए हम लोग हॉट वायर एमीटर यूज करते हैं। निम्नलिखित में से कौन एक द्वितीयक सेल है? तो द्वितीयक सेल मतलब कौन? जो रिचार्जेबल है। वोल्टाई सेल, डेनियल सेल और लेक्लांसे सेल या फिर ड्राई सेल, ये सब हमारा प्राइमरी सेल्स हैं। तो इनमें से कोई नहीं है जो कि द्वितीयक सेल है। धारा मापी गैल्वेनोमीटर यंत्र क्या करता है? धारा मापी ये क्या करेगा? धारा को मापेगा, यानी कि करंट को मापेगा। तो विद्युत परिपथ में विद्युत धारा की उपस्थिति को बताता है। और धारा मापी का खासियत है ये बहुत ही छोटे करंट, यानी कि जो माइक्रो एम्पियर में करंट होगा, एक माइक्रो हमारा होता है दस पे पावर माइनस छः, यानी कि अगर हम एक माइक्रो एम्पियर बोले तो दस पे पावर माइनस छः एम्पियर, इतने छोटे से भी करंट को ये डिटेक्ट कर लेता है। तो बहुत ही छोटे करंट को पता लगाने के लिए हम लोग धारा मापी का यूज करते हैं। तो ए इसका राइट आंसर होगा। अब हम लोग क्या है ना कि जब चाहे इस गैल्वेनोमीटर को हम लोग एमीटर में कन्वर्ट कर सकते हैं, और जब चाहे इस गैल्वेनोमीटर को हम लोग वोल्ट मीटर में कन्वर्ट कर सकते हैं। ये किस प्रकार से करेंगे हम लोग आगे देखेंगे। शंट क्या है?
शंट कुछ नहीं, ये एक तार है कम प्रतिरोध वाला, यानी कि निम्न प्रतिरोध वाला तार। अमीटर से संबंधित कौन असत्य है? ये एक धारा मापी है जिसके समानांतर शंट लगा होता है। तो मैंने अभी आपको बताया कि गैल्वेनोमीटर को हम लोग चाहे तो एमीटर में कन्वर्ट सक, कन्वर्ट कर सकते हैं और वोल्टमीटर में कन्वर्ट कर सकते हैं। अब हम लोग यहाँ देखेंगे कि एमीटर में कैसे कन्वर्ट किया जाता है। मान लीजिए ये हमारा एक गैल्वेनोमीटर है, हम क्या करेंगे, इसके पैरेलल एक शंट जोड़ देंगे। अब शंट क्या है, लो रेजिस्टेंस वाला वायर है, तो ये एक कम प्रतिरोध वाला तार है जो मैंने गैल्वेनोमीटर के पैरेलल में जोड़ दिया। अब ये जो पूरा हमारा कॉम्बिनेशन बना, सिस्टम बना, यही है हमारा एमीटर। और इस एमीटर को हम लोग सर्किट में लगाते हैं सीरीज में। तो ये आपको ध्यान में रखना है। धारा मापी को एमीटर में कन्वर्ट करने के लिए हमने शंट को जोड़ा समानांतर क्रम में और एमीटर को हम लोग सर्किट में श्रेणी क्रम में जोड़ते हैं। तो इसे हमेशा श्रेणी क्रम में लगाया जाता है, ये सही है, पहला तो सही है ही। ये भी तो धारा को मापता है। अब ये बड़े, ये क्या था ना, गैल्वेनोमीटर छोटे छोटे मैग्नीट्यूड वाले करंट को मापता था। अब ये एमीटर बन गया तो ये बड़े मैग्नीट्यूड वाले करंट को भी माप पाएगा। इसे हमेशा समानांतर क्रम में लगाया जाता है, तो ये गलत हो जाएगा। डी है जो इसका राइट आंसर है। एक आदर्श अमीटर यानी कि एक आइडियल अमीटर का प्रतिरोध कितना होता है? एक आदर्श अमीटर वो होता है जो अपने से होकर 100% करंट को पास होने दे। एमीटर क्या करता है? करंट को मापता है, अपने से जाने वाले करंट को मापता है कि कितना एम्पियर करंट गया। तो एक आइडियल एमीटर जो होगा वो पूरा 100% एक्यूरेट आंसर देगा कि एक्चुअल में सर्किट में करंट फ्लो कितना हो रहा है। ऐसे में हर एमीटर में कुछ ना कुछ एरर होता है, कुछ ना कुछ परसेंटेज एरर होता ही है। आदर्श एमीटर हम लोग पढ़ते हैं, लेकिन एक्चुअल में ऐसा कोई एमीटर हमें मिलता नहीं है जो एक्यूरेट आंसर दे दे जीरो एरर के साथ, कोई गलती नहीं। तो एक आदर्श एमीटर वो होता है जिसका रेजिस्टेंस क्या हो जाएगा, जीरो हो जाएगा। रेजिस्टेंस जीरो हो जाएगा मतलब ये करंट को बिल्कुल भी नहीं रोकेगा अपने से होकर जाने में, तो शून्य इसका राइट आंसर हो जाएगा। यही एक आदर्श वोल्ट मीटर होता तो उस केस में हम लोग बोलते हैं कि जो रेजिस्टेंस है वो इनफाइनाइट होना चाहिए। एक आदर्श वोल्ट मीटर का प्रतिरोध कितना होता है, तो ये हो जाएगा हमारा अनंत। तो इस तरह का सवाल एग्जाम में काफ़ी पूछा जाता है, आप ध्यान रखिएगा कि आदर्श वोल्ट मीटर में अनंत होता है और आदर्श अमीटर में जीरो होता है प्रतिरोध। वोल्ट मीटर के संदर्भ में कौन असत्य है? धारा मापी के श्रेणी क्रम में उच्च प्रतिरोध लगाकर इसे बनाया जाता है, ये सही है। गैल्वेनोमीटर है, अब इसी के पैरेलल, सॉरी इसी के साथ सीरीज में एक हाई रेजिस्टेंस वाला वायर जोड़ देंगे, उच्च प्रतिरोध उच्च प्रतिरोध लगाकर, यानी उच्च प्रतिरोध वाला तार हम लगाएंगे। अब ये जो हमारा पूरा सिस्टम बना यही हो गया हमारा वोल्ट मीटर।
और इस वोल्ट मीटर को हम लोग सर्किट में लगाते हैं पैरेलल में, यानी कि पार्श्व क्रम में, समानांतर में। लेकिन गैल्वेनोमीटर को कन्वर्ट करने के लिए वोल्ट मीटर में हमने प्रतिरोध जोड़ा, उच्च प्रतिरोध जोड़ा श्रेणी क्रम में। यह विभवांतर को मापता है तो ये सही है। वोल्टमीटर ये पोटेंशियल डिफरेंस को मेजर करता है। परिपथ में इसे दो बिंदुओं के बीच समानांतर में लगाया जाता है तो ये भी सही है। तो डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। ये प्रतिरोध को नहीं मापता, विभवांतर को मापता है। भारत में घरों में दी जाने वाली प्रतिवर्ती धारा, यानी कि जो एसी होता है, ऑल्टरनेटिंग करंट होता है, जो अपना डायरेक्शन चेंज करता है, की आवृत्ति कितनी होती है? ये होती है पचास हर्ट्ज, ठीक है, पचास हर्ट्ज, यानी कि एक सेकंड में पचास ऑसिलेशन, और पचास ऑसिलेशन मतलब कि सौ बार करंट अपना डायरेक्शन चेंज करेगा। एक सेकंड में हंड्रेड टाइम्स जो होगा ये डायरेक्शन को चेंज करेगा। कौन? एसी। एक सेकंड में सौ बार। एक ऑसिलेशन का मतलब तो आप, आप जान रहे होंगे, मैंने साउंड वेव में आपको बताया हुआ है। ये हमारा एक ऑसिलेशन होता है जिसमें एक क्रस्ट एक ट्रफ बनता है। तो आप देखो एक सेकंड में ये हमारा अगर एक ऑसिलेशन है तो यहाँ दो बार डायरेक्शन चेंज हुआ है। एक बार यहाँ देखो ऊपर की ओर हमारा ग्राफ गया है और एक बार नीचे की ओर गया है, यानी कि यहाँ एक ऑसिलेशन में दो बार डायरेक्शन चेंज हुआ है। तो पचास ऑसिलेशन में सौ बार डायरेक्शन चेंज हुआ, यानी हमारे घरों में जो बिजली आती है, ऑल्टरनेटिंग करंट आती है, वो एक सेकंड में सौ बार अपना डायरेक्शन चेंज करती है। जीवित तार, उदासीन तार और भूतार का रंग सामान्यतः होता है। जीवित तार यानी कि लाइव वायर, तो जो लाइव वायर होता है इसका कलर होता है रेड, उदासीन यानी कि न्यूट्रल का कलर होता है ब्लैक, और भूतार का ये होता है ग्रीन। ये जनरली ये कलर होता है, तो डी इसका राइट आंसर होगा। ऐसा हो सकता है कि दूसरा भी कलर हो, लेकिन जनरली यही कलर होता है। फ्यूज तार को हमेशा डैश में जोड़ा जाता है, तो फ्यूज तार को हमेशा ये जीवित तार में जोड़ा जाता है, यानी कि लाइव वायर में जोड़ा जाता है। दो विद्युत आवेशों के बीच लगने वाले, लगने वाला बल से संबंधित है, यानी दो आवेश है, मान लो कि एक ये हमारा Q1 आवेश है और एक Q2 आवेश है, और इस दोनों के बीच का डिस्टेंस R है। तो एक वैज्ञानिक थे कुलम, इन्होंने अपना नियम दिया था जिसे हम लोग कुलम का नियम कहते हैं। जिस तरह से गुरुत्वाकर्षण का नियम न्यूटन ने दिया था, ठीक वैसे ही इन्होंने क्या कहा कि दो आवेश के बीच में बल लगता है, दो आवेश के बीच में बल लगता है, यह बल समानुपाती होता है इस दोनों आवेशों के गुणनफल के, और ये जो बल होता है ये इस दोनों के बीच का जो डिस्टेंस होगा उसके स्क्वायर के इन्वर्सली होता है। यही है हमारा कुलम्स लॉ। न्यूटन का जो गुरुत्वाकर्षण नियम था वो, वो ठीक ऐसा ही था ना, आपको याद होगा, F directly proportional to M one M two था और inversely proportional to R square था। तो ठीक ऐसे यहाँ पर है, ये मास के लिए था कि दो द्रव्यमान के बीच में आकर्षण बल होता है, और ये आवेश के, आवेश के लिए है। तो आवेश में तो आकर्षण और प्रतिकर्षण दोनों ही होता है। अगर दोनों प्लस प्लस होगा तो प्रतिकर्षण होगा, दोनों माइनस माइनस होगा तो भी प्रतिकर्षण होगा, और एक प्लस एक माइनस होगा तो आकर्षण होगा। लेकिन नियम सेम वैसा ही है जैसे कि गुरुत्वाकर्षण का नियम देते हैं।
यदि दो विद्युत आवेशों के बीच की दूरी आधा कर दिया जाए तो उनके बीच स्थिर वैद्युत बल का मान होगा। स्थिर वैद्युत बल बोलते हैं, जो मैंने अभी आपको बताया कि दो चार्ज के बीच में जो आकर्षण या फिर प्रतिकर्षण का बल होता है वो होता है इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स, यानी कि स्थिर वैद्युत बल। गुरुत्वाकर्षण के केस में गुरुत्वाकर्षण बल हम लोग बोला करते थे। तो मैंने अभी आपको बताया कि ये जो F होगा, इस दोनों के बीच में जो फोर्स काम करेगा वो हो जाएगा इस दोनों के प्रोडक्ट और इन्वर्सली हो जाएगा इस दोनों के बीच का जो डिस्टेंस होगा उसके स्क्वायर के। बोला है बीच की दूरी आधी कर दी जाती है, यानी कि जो हमारा आर है, जो डिस्टेंस है इसके बीच की, ये घट गई। अगर ये डिस्टेंस घट जाती है तो लगने वाला बल क्या हो जाएगा, ये इंक्रीज कर जाएगा। एक को अगर हम आधा कर दें, डिस्टेंस को अगर हम आधा कर दें तो जो बल होगा पहले के चार गुना हो जाएगा। तो चौगुना हमारा राइट आंसर होगा। ये आप निकाल सकते हो, ऐसे निकाल सकते हो, F one by F two is equal to R R two by R one. यहाँ एफ वन है तो यहाँ आर टू है क्योंकि उल्टा रिलेशन है और साथ में स्क्वायर। तो मान लो एफ वन पहले एफ था, बाद में हमें एफ टू चाहिए, आर वन में पहले आर मान लेता हूँ, बाद में ये घटकर क्या हो गया आर बाई टू, तो आर बाई टू इसका हम स्क्वायर करेंगे, आर से आर कैंसिल हो जाएगा, तो ये एफ बटे में एफ टू आ जाएगा एक बटे में चार, तो यहाँ से एफ टू आ जाएगा फोर टाइम्स ऑफ एफ, तो पहले के चार गुना हो गया। तो या तो आप यहाँ से डायरेक्ट सोच लो आसानी से, या फिर आप ऐसे कैलकुलेट कर लो। वस्तुओं का आवेशन किसके स्थानांतरण के फलस्वरूप होता है? जब हम बोलते हैं कि कोई वस्तु है ये निगेटिवली चार्ज है, इसका मतलब क्या हुआ कि इसके पास कुछ एक्स्ट्रा इलेक्ट्रॉन है, कुछ एक्स्ट्रा इलेक्ट्रॉन है। और जब हम बोलते हैं कि कोई वस्तु पॉजिटिवली चार्ज है, यानी इसके पास इलेक्ट्रॉन की डेफिशिएंसी है, यानी इससे कुछ इलेक्ट्रॉन क्या है बाहर चला गया है, इसको इलेक्ट्रॉन की कमी हो गई है, तो ये भी क्या हो गया हमारा आवेशित वस्तु हो गया, ये भी आवेशित वस्तु हो गया। वस्तुओं का आवेशन ये हम लोग बताते हैं इलेक्ट्रॉन के स्थानांतरण के हिसाब से। अगर इलेक्ट्रॉन ज़्यादा है हम बोलेंगे कि ये ऋणात्मक आवेश है, इसके ऊपर ऋण आवेशित है। अगर इलेक्ट्रॉन कम है हम बोलेंगे धन आवेशित है। आपस में जुड़ी दो आवेशित वस्तुओं के बीच विद्युत धारा नहीं प्रवाहित होती है यदि वे हो तो आपस में जुड़ी दो आवेशित वस्तुओं के बीच विद्युत धारा प्रवाहित नहीं होती है अगर वो दोनों हो सेम आवेश पर, सॉरी सेम समान विभव पर, ठीक है, समान विभव पर। समान विभव मतलब समझ रहे हो, दोनों का पोटेंशियल, मान लो दो वस्तु है, दोनों का पोटेंशियल सेम हो जाए, यहाँ भी वी हो जाए, यहाँ भी वी हो जाए, यानी कि ये भी अगर मान लो 10 वोल्ट पर है, ये भी 10 वोल्ट पर है, तो हमारा जो डेल्टा वी क्या आ गया, जीरो आ गया। और मैं आपको बता चुका हूँ कि करंट तभी फ्लो होगा जब डेल्टा वी जीरो नहीं होगा, यानी कि विभवांतर कुछ ना कुछ होना चाहिए, जीरो नहीं होना चाहिए। समान विभव पर हो जाएगा तो विभव में अंतर जीरो हो जाएगा, तो करंट का फ्लो नहीं होगा। प्रत्यावर्ती धारा को दिष्ट धारा में किसके द्वारा बदला जाता है? ये होता है रेक्टिफायर। हम लोग घरों में इन्वर्टर यूज करते हैं। इन्वर्टर क्या करता है, ये डीसी को एसी में कन्वर्ट करता है, तो ये होता है हमारा इन्वर्टर। लेकिन एसी को डीसी में कन्वर्ट करना हो तो इसके लिए यूज करते हैं रेक्टिफायर।
विद्युत उपकरण में अर्थ यानी कि अर्थिंग का उपयोग होता है। अर्थिंग का उपयोग हम लोग करते हैं सुरक्षा के लिए। विशिष्ट प्रतिरोध यानी कि स्पेसिफिक रेजिस्टेंस यानी कि प्रतिरोधकता रेजिस्टिविटी जिसे हम लोग रो से डिनोट करते हैं, का एसआई इकाई क्या है? तो कई बार हम लोगों ने देख लिया इसे, ओम मीटर। एक तार की लंबाई एल मीटर है, तार को खींचकर उसकी लंबाई टू एल मीटर कर दी जाती है। अब तार का प्रतिरोध हो जाएगा। अब यहाँ साफ तौर पर लिख चुका है खींचकर, यानी कि तार कोई नया नहीं लाया गया है, कोई नया तार नहीं लाया गया है दुगुने लंबाई की, जो पहले वाला तार था एल लंबाई के उसी को खींच करके डबल कर दिया लेंथ। तो अब हम लोग यहाँ पर क्या लगाएंगे, R directly L square, R inversely A का square, R inversely radius to the power four. ठीक है, ये रिलेशन हम लोग यूज करेंगे। हमें यहाँ लंबाई के बारे में दे रखा है तो आर डायरेक्टली एल स्क्वायर, अगर ये हमारा टू एल हो गया तो ये आर पहले के फोर टाइम्स हो जाएगा। अगर नया तार लाता, मान लो नया तार खरीद करके लाता दुगने लंबाई का, तो हम लोग सिंपली ये लगाते हैं, यानी अगर इसको टू एल किया, टू एल किया था तो ये हमारा टू आर हो जाता, लेकिन यहाँ खींच कर लंबा किया गया है तो पहले के चार गुना। बी इसका राइट आंसर होगा। एक विद्युत सर्किट में एक फ्यूज तार का उपयोग किया जाता है, क्यों किया जाता है? विद्युत ऊर्जा को खर्च, विद्युत ऊर्जा के खर्च को कम करने के लिए गलत है। वोल्टेज के स्तर को स्थिर रखने के लिए यह भी गलत है। सर्किट में प्रवाहित होने वाले अधिक विद्युत धारा को रोकने के लिए, ये हमारा सही है। जरूरत से ज़्यादा अगर विद्युत धारा प्रवाहित हो जाएगा तो ये क्या हो जाएगा, फ्यूज हो जाएगा। सी इसका राइट आंसर है। विद्युत तार को अधिक गर्म होने से बचाने के लिए यह भी गलत है। फ्यूज का सिद्धांत क्या है? तो Joule's law of heating effect मैं आपको बता चुका हूं। तो ये विद्युत का ऊष्मीय प्रभाव, ठीक है, हीटिंग इफेक्ट ऑफ करंट के कारण, हीटिंग इफेक्ट ऑफ जो करंट है उसी को हम लोग Joule's law of heating effect बोलते हैं। बिजली के बल्ब से हवा पूरी तरह से क्यों निकाल दी जाती है? हवा में होता है ऑक्सीजन, और जो बिजली के बल्ब का जो तंतु होता है टंगस्टन, ये एक मेटल है, तो मेटल जब ऑक्सीजन के कांटेक्ट में आएगा तो ये ऑक्सीडाइज हो जाएगा, यानी कि इसका उपचयन हो जाएगा, और ऐसा होने से टंगस्टन खराब हो सकता है, तो इसीलिए हवा निकाल दिया जाता है। बिजली के बल्ब, इलेक्ट्रिक बल्ब का इन्वेंशन ये किया था थॉमस अल्वा एडिसन नाम के वैज्ञानिक ने। नाम याद रखिएगा, एग्जाम में पूछा जाता है। इलेक्ट्रिक बल्ब का आविष्कार किया था थॉमस अल्वा एडिसन नाम के वैज्ञानिक ने। अब आप देखते होंगे बिजली का जो बल्ब है इसका यूज अब नहीं के बराबर किया जाता है घरों में। हम लोग इसके जगह tubelight, C F L, L E D इस सब का यूज करते हैं, क्योंकि ये जो बल्ब था ना, हम लोग जो इलेक्ट्रिक एनर्जी दिया करते थे इस बल्ब को, उसका मात्र ये पाँच से दस परसेंट एनर्जी को ही लाइट एनर्जी में कन्वर्ट कर पा रहा था। हम लोग तो इलेक्ट्रिक एनर्जी दे रहे थे ताकि ये हमें लाइट, हमें लाइट दे, लाइट एनर्जी दे, लेकिन मान लो आपने हंड्रेड परसेंट अगर इलेक्ट्रिक एनर्जी से दिया तो ये पाँच से दस परसेंट एनर्जी को ही, पाँच से दस परसेंट इलेक्ट्रिक एनर्जी को ही लाइट एनर्जी में कन्वर्ट कर पा रहा था, बाकी सब हमारा बेकार चला जाता था। तो इसके जगह पर अगर हम ट्यूब लाइट यूज करते हैं ये ट्यूबलाइट, तो अगर आप 100% इलेक्ट्रिक एनर्जी दे रहे हो तो ये 60 से 70% हमें लाइट एनर्जी दे देता है। तो इस सवाल का आंसर हमारा ए हो जाएगा। ड्राई सेल में, शुष्क सेल में निम्नलिखित में से किनका विद्युत अपघट्यों के रूप में प्रयोग किया जाता है, यानी कि इलेक्ट्रोलाइट के रूप में क्या यूज किया जाता है ड्राई सेल में। तो यही है हमारा ड्राई सेल, आपने देखा ही होगा इस बैटरी को, हो सके तो आप में से यूज भी करते होंगे इसको बहुत सारे लोग। तो इसमें क्या होता है, एक कंटेनर होता है, आप इस रैपर को हटाओगे, ये जो प्लास्टिक का रैपर होता है ऊपर में, जब आप इसको हटाओगे तो एक आपको कंटेनर मिलेगा। ये कंटेनर होता है जिंक का, और इसके बीच में आपको एक रॉड मिलेगा। ये रॉड होता है कार्बन का, यानी कि ये हमारा कार्बन रॉड होता है। और इस कार्बन रॉड के चारों तरफ, इस कार्बन रॉड के चारों तरफ यहाँ पे भरा होता है हमारा कार्बन और मैंगनीज डाइऑक्साइड का मिक्सचर। ये सब पूछा जाता है एग्जाम में, याद रखिएगा। और इसके बाद यहाँ पे इन सारे हिस्सों में पेस्ट होता है। इसमें क्या होता है ना कि शुष्क सेल में जो हमारा इलेक्ट्रोलाइट होता है वो ड्राई फॉर्म में होता है, अब पूरा ड्राई नहीं होता है, ये पेस्ट के फॉर्म में होता है। और ये होता है हमारा zinc chloride plus ammonium chloride. तो यही हमारा राइट आंसर हो जाएगा, अमोनियम क्लोराइड और जिंक क्लोराइड, ये इसका राइट आंसर होगा। कभी इसका ईएमएफ पूछे, विद्युत वाहक बल, इलेक्ट्रोमोटिव फोर्स, तो 1.5 आपको बताना है, 1.5 वोल्ट। और ये जो हमारा जिंक का कंटेनर है ये एनोड के जैसा बिहेव, बिहेव करता है, और ये जो कार्बन रॉड होता है हमारा ये कैथोड के जैसा बिहेव करता है। विद्युत उत्पन्न करने के लिए कौन सी धातु का उपयोग होता है, यानी कि Electricity बनाने के लिए, Electricity बनाने के लिए हम लोग न्यूक्लियर रिएक्टर में यूरेनियम का यूज करते हैं, तो डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। यूरेनियम का एटॉमिक नंबर 92 याद रखना है। बिजली के पंखे की गति बदलने के लिए प्रयुक्त साधन है। हम लोग बिजली के पंखे की गति को बदलने के लिए रेगुलेटर का यूज करते हैं। विद्युत मरकरी लैंप में रहता है। विद्युत मरकरी लैंप में पारा होता है कम दाब पर, ठीक है, यानी कि मरकरी होता है लो प्रेशर पे। कौन सा उपकरण विद्युत प्रतिरोध को मापता है, यानी कि रेजिस्टेंस को मापेगा। एमीटर तो होगा नहीं, करंट मापता है। वोल्टमीटर, वोल्टामीटर, वोल्टामीटर भी नहीं होगा। वोल्टामीटर एक कंटेनर है, वोल्टामीटर ये एक कंटेनर है, एक बर्तन है जिसमें इलेक्ट्रोलाइसिस करवाया जाता है, यानी कि विद्युत अपघटन करवाया जाता है, तो ये भी नहीं होगा। पोटेंशियोमीटर, ये पोटेंशियोमीटर ये ईएमएफ बताता है, विद्युत वाहक बल बताएगा, तो ये भी नहीं होगा। ओमीटर, ओमीटर, ओम मीटर ये एक डिवाइस है जो रेजिस्टेंस मापता है। कोई उपकरण लगा हुआ है सर्किट में तो उसका ये रेजिस्टेंस बताएगा ओम मीटर। तो ओम मीटर तो ये एसआई यूनिट नहीं है, ये आप ये मत समझना कि ये जो रो है इसका एसआई यूनिट ओम मीटर होता है। ये यहाँ पर लिखा हुआ है ओम मीटर एक डिवाइस का भी नाम है जो कि उपकरण के प्रतिरोध को मापता है। किरचॉफ के प्रथम नियम को और किस नाम से जानते हैं? किरचॉफ के प्रथम नियम को हम लोग संधि नियम भी बोलते हैं, धारा का नियम भी बोलते हैं। ए और बी दोनों इसका राइट आंसर होगा। और ये जो लूप नियम है ना, ये होता है किरचॉफ का सेकेंड लॉ। ठीक है, किरचॉफ के द्वितीय नियम को हम लोग लूप नियम भी कहते हैं, प्रथम नियम को हम लोग संधि नियम भी कहेंगे और धारा का नियम भी कहेंगे। किरचॉफ के नियम के बारे में हम लोगों को पढ़ना नहीं है ज़्यादा। ये नियम ये कहता है कि मान लीजिए ये कोई पॉइंट है, यहाँ पे कुछ करंट आ रही है और यहाँ से कुछ करंट जा रही है। जैसे मान लो यहाँ से ये करंट आई आई वन, यहाँ से ये करंट आई आई टू, यहाँ से ये करंट आई आई थ्री और यहाँ से करंट ये जा रही है आई फोर, यहाँ से करंट जा रही है आई फाइव। जो एरो आप इस पॉइंट की ओर देख रहे हैं, यानी करंट इस पॉइंट पे, इस जंक्शन पे, इसको हम लोग जंक्शन बोलते हैं। इस जंक्शन पे कुछ करंट आ रही है और कुछ करंट जा रही है। जैसे एक रेलवे जंक्शन होता है, कुछ ट्रेनें आती है, कुछ ट्रेनें जाती है। यह नियम ये कहता है कि जितना करंट इस जंक्शन पे आएगी उतना ही करंट यहाँ से सारा का सारा चली जाएगी। यानी कि इस जंक्शन पे अगर हम नेट करंट बताएं, नेट करंट, तो ये हमारा होता है जीरो। और ये जो हमारा किरचॉफ का प्रथम नियम है, इसमें हमारा इसमें हमारा चार्ज कंजर्व होता है, आवेश संरक्षित होता है। किरचॉफ का संधि नियम आधारित है, ये हो जाएगा आवेश संरक्षण के नियम पर। और जो किरचॉफ का द्वितीय नियम था, जिसे हम लोग लूप लॉ भी बोलते हैं, किरचॉफ्स लूप लॉ या फिर किरचॉफ का वोल्टेज लॉ, ये जो हमारा है ये किरचॉफ का सेकेंड लॉ है और ये बेस्ड होता है एनर्जी कंजर्वेशन पे, यानी कि ऊर्जा संरक्षण के नियम पे। तो अगर संधि नियम के जगह पर कभी किरचॉफ का द्वितीय नियम आ जाए, लूप नियम आ जाए या फिर वोल्टता नियम आ जाए, तब आपको आंसर देना है ऊर्जा संरक्षण के नियम पर। ये हमारा करंट Electricity चैप्टर खत्म होता है। वैसे मैं आपको बता दूं कि करंट Electricity का कुछ सवाल हम लोग और देखेंगे, कुछ और सवाल है जो मुझे करवाने हैं, ये हम लोग लास्ट चैप्टर में देखेंगे। जो हमारा लास्ट चैप्टर आने वाला है इसके बाद, इसमें हमारा करंट और मैग्नेटिज्म, ये दो टॉपिक्स होंगे जिसको मैं कवर करवाऊंगा। और इसी के साथ, यानी कि इसी चैप्टर के साथ हमारा फिजिक्स का सेक्शन खत्म हो जाएगा। तो वीडियो अगर अच्छा लगा तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, चैनल से जुड़िए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके अगर आपके लिए ये चैनल यूजफुल है तो, और इस बेल आइकन को आप प्रेस कर सकते हैं हमारे नए वीडियो का नोटिफिकेशन पाने के लिए। Thank you so much.